Transformation and transduction. मेरे प्यारे दोस्तों, एक बात को आप याद रखना, एक चीज़ को याद रखना कि बिहार बोर्ड का अगर आप लोग एग्जाम दे रहे हो, किसका, प्यार से सुन लो, बिहार बोर्ड यानी कि बी एस ई बी का अगर एग्ज़ाम दे रहे हो, फिजिक्स का हो, Chemistry का हो, Biology का हो या फिर अदर आर्ट्स हो या कॉमर्स हो, अगर डिफरेंस के क्वेश्चन है ना।
जय हिंद दोस्तों एंड वेरी गुड मॉर्निंग। तो दोस्तों जैसा कि आप सब अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो, आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे फिजिक्स, Chemistry, Biology के पचास इम्पॉर्टेंट सब्जेक्टिव के क्वेश्चन, जिसमें कि सारे के सारे दो मार्क्स वाले क्वेश्चन देखेंगे दो हज़ार तेईस बोर्ड एग्जाम्स के लिए, जो कि आप लोग एग्जाम देने वाले हो। और सारे क्वेश्चंस काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और हर एक सब्जेक्ट का अभी पहला जो चलेगा वो Biology का थर्टी मिनट्स का क्लास चलेगा, फिर Chemistry चलेगी, फिर लास्ट में फिजिक्स चलेगा। तो ओवरऑल एक घंटे बीस मिनट की वीडियो होने वाली है। तो आप लोग बस आराम से वीडियो को पूरा देख लेना ताकि हर एक क्वेश्चन आपके दिमाग में चला जाए, ठीक है। तो चलिए बिना ज़्यादा देरी किए हुए लेक्चरबाजी अब कम करते हैं और करते हैं अपने वीडियो को स्टार्ट। पहले क्वेश्चन से आते हैं अपने टॉपिक पर, सीधा करते हैं Biology का पहला क्वेश्चन स्टार्ट। तो ध्यान से उसको देखिएगा और याद से पी डी एफ इसका जरूर ले लीजिएगा, फ्री ऑफ कॉस्ट है, कहीं से भी। चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। पहला क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा और अच्छे से पढ़िएगा, अच्छे से समझिएगा।
चलिए पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं, आपके स्क्रीन पर है पहला क्वेश्चन। पहला question, question number one, draw a label diagram of a typical flower. एक टिपिकल फ्लावर का आपको लेवल डायग्राम बनाना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो टिपिकल फ्लावर का आपको एक लेवल डायग्राम बनाना है। लेवल कहने का मतलब कि उसका जो पार्ट्स है उसको आपको नाम लिखना है, ठीक है। तो ये एक फ्लावर आप इसको इस तरीके से ड्रॉ कर लेना, ठीक है। इस तरीके से आप इसको एक ड्रॉ कर लेना, फ्लावर देख सकते हो। तो ये फ्लावर आप इसको ऐसे इस तरीके से ड्रॉ कर लीजिएगा और याद से ड्रॉ ही सिर्फ नहीं कर देना है, इसको लेवल भी करना है कि कौन क्या चीज़ है, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हो ये जो पार्ट है एंड्रोसियम, यहाँ पर ये जो पार्ट है जिनोसियम, ये जो इसका ऊपरी पार्ट है क्रोला, और ये जो इसका निचली पार्ट है काइलेक्स। तो ये सारे के सारे आपके Biology के जो पहले क्वेश्चन है तो उसके ये आंसर होते हैं। चलिए दूसरा क्वेश्चन की तरफ आते हैं, वो भी डायग्राम ही है आपका, आपके स्क्रीन पर। Draw level diagram of a pollen grain. Pollen grain का आपको एक लेवल डायग्राम सिंपल सा है, देख सकते हो एकदम सिंपल है। पोलन पोलन ग्रेन का आपका जो डायग्राम है वो एकदम सिंपल है मेरे प्यारे दोस्तों, इस तरीके से बस बना देना है और आपका काम बन गया। तो ये देख सकते हो ये जो आपका स्प्रिंग नाम स्प्रिंग की तरह जो आपका जो ऊपरी लेयर बना है वो एक्साइन हो गया, और जो बीच का जो लेयर है इसको हम लोग जर्म पोर कहते हैं, और आउटर लेयर जो हमारा है वो ऑनटायर होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। तो पोलन ग्रेन बन गया। तीसरा क्वेश्चन कहता क्या है, in algae and fungi which structure help in asexual reproduction. Algae और फंजाई में कौन सा जो स्ट्रक्चर है वो हेल्प करता है असेक्सुअल रिप्रोडक्शन को।
तो थैलस होता है एल्गी में और स्पोर्स होता है फंजाई में, जो कि हेल्प करता है उन्हें असेक्सुअल रिप्रोडक्शन, जो कि आपने क्लास एट नाइन टेंथ में भी आपने ये पढ़ा होगा, थैलस और स्पोर्स याद रखेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ आते हैं। What is double fertilization? ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है। दो नंबर की बात करें तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है ये, इसको मिस नहीं करेंगे, वी वी आई है। What is double fertilization? तो डबल फर्टिलाइजेशन कहने का मतलब वन मेल गैमेट, ध्यान से देखिएगा, one male gamete fuse with egg to form zygote and another male nucleus fuse with polar nuclei, hence male nuclei fuse double is called double fertilization। हुआ क्या कि जब एक मेल गैमेट जो एक के साथ फ्यूज करता है तो उसको तो हम लोग जाइगोट बोलते हैं, लेकिन उसके बदले अगर दूसरा मेल जो न्यूक्लियस फ्यूज कर जाए पोलर न्यूक्लियाई के साथ, तो उस केस में जो न्यूक्लियाई फ्यूज करेगा वो डबल हो जाएगा और जिसके तहत उसको डबल फर्टिलाइजेशन हम लोग बोलेंगे। तो डबल फर्टिलाइजेशन का आंसर समझ गए। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। कहता है what is pollination by bat. Bat के द्वारा, अब ये बैट यहाँ पर क्या है, चलिए तो चिरोप्टे चिरोप्टेरोफिली एग कदम, ठीक है, चिरोप्टिफिली चिरोप्टेरोफिली एग कदम, याद रखेंगे E dot G dot Kadam. Question number six की तरफ आते हैं। Describe different parts of seed. Different parts of seed में आपको ऐसे डिस्क्राइब करना है। तो सीड कोट होता है, सीड कोट सबसे पहला था आपका जो सबसे पहला जो होता है सीड का, मान लीजिए सीड है तो इसके ऊपर जो बना होता है सीड के कोट, तो ये सीड कोट हो गया। उसके बाद आपका एम्ब्रायो, इंडोस्पर्म एंड कोटिलेंडन, तो ये होता है आपके सीड के ऊपरी का। अब याद रखना ये दो नंबर के लिए मैंने सिर्फ बताया है, हाँ पाँच नंबर जब आऊँगा पाँच नंबर का क्वेश्चन लेकर के, तो ये सारे के सारे का क्या होने वाला है आपको एक्सप्लेनेशन मिलेगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ बढ़ते हैं। Which type of fruit develops from hypo hypanthodium. Hypanthodium से कौन सा फ्रूट डेवलप होता है? तो हाइपैंथोडियम से आपका जो फ्रूट डेवलप होता है वो Syconus E G dot F I G dot peepal, ठीक है, यानी कि पीपल आप इसको बोल सकते हो, पीपल का पेड़। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। Why vegetative reproduction is also considered as asexual reproduction. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन को हम लोग असेक्सुअल रिप्रोडक्शन क्यों कहते हैं, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन को आखिर हम लोग असेक्सुअल रिप्रोडक्शन क्यों कहते हैं, तो क्यों कहते हैं, चलिए आंसर इसका जानते हैं। Reproduction occurs by any part of the body. देखिए रिप्रोडक्शन है वो किसी भी पार्ट से हो सकता है, ठीक है। Other than flower in a plant, other than flower in a plant is called asexual reproduction. तो कुछ भी, कोई भी रिप्रोडक्शन फ्लावर को छोड़ करके बाकी किसी पार्ट से हो जाए तो उसको हम लोग बोलेंगे असेक्सुअल रिप्रोडक्शन। चलिए Next question number nine, what is law of Mendel या फिर what is Mendel law या फिर what is Mendeleev's law. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको मिस मत कीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है। तो मेंडल का लॉ कहता है Mendel took only those trait which did not show linkage interaction. Mendel ने सिर्फ और सिर्फ उसको यूज किया था जो कि लिंकेज इंट्रैक्शन को क्या कर रहा था, शो नहीं कर रहा था। दूसरा, plant pea is ideal for controlled breeding, याद रखेंगे इसको, प्लांट पी। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आज की वीडियो का हो सकता है लास्ट हो, तो हाँ लास्ट ही करते हैं। दस क्वेश्चन कहता है name any two reason for Mendel's. दो आपको मेंडल्स के सक्सेस का आपको रीजन बताना है, दो रीजन। तो दो रीजन यहाँ पर लिखा हुआ है। मेंडल ने जो सफलता हासिल की उसके दो रीजन। मेंडल ने सिलेक्टेड किया था only pure breeding varieties of pea for his experiment. Mendel साहब जो थे, मेंडलीफ जो साहब थे, उन्होंने प्योर वैरायटी लीफ पी का जो मटर होता है दाने का, प्योर वैरायटी चूज किया था। दूसरा जो उनका सक्सेस का राज है, Mendel took one or two characters at one time for his breeding experiment. Mendel Mendel ने एक और दो ही कैरेक्टर्स को ऐसे चुना था अपना जो वो ब्रीडिंग कराया था उस टाइम। तो ये था मेंडल के सक्सेस होने का राज। तो दोस्तों आगे का क्वेश्चन
क्वेश्चन इलेवन क्या कहता है मेरे दोस्तों, ध्यान से सुनना। Question eleven, what is genotypic and phenotypic ratio of monohybrid and dihybrid cross. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्लास टेंथ में भी ये क्वेश्चन पूछा जाता था, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो अगर आप जीनोटाइपिक और फेनोटाइपिक का ऐसे रेशियो निकालोगे मोनोहाइब्रिड और डाई हाइब्रिड क्रॉस का, तो आपका जो निकलेगा वो देख लेना, मोनोहाइब्रिड क्रॉस का आपका जो फेनोटाइपिक रेशियो निकलेगा थ्री is to one और जीनोटाइपिक रेशियो निकलेगा one is to two is to one. ये टेंथ में भी आपने पढ़ा होगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है। ये आपके ऑब्जेक्टिव में भी बनेगा और दो नंबर के लिए भी आपका ये क्वेश्चन बनेगा, तो इसको लिख लेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, यहाँ पर जो है डाई हाइब्रिड क्रॉस का, इसी में देखिए ध्यान से, डाई हाइब्रिड क्रॉस का अगर रेशियो निकालिएगा तो आपका फेनोटाइपिक रेशियो बनेगा nine is to three is to three is to one और genotypic ratio di hybrid cross का आपका बनेगा one is to two is to one is to two is to four is to two is to one is to two is to one. ठीक है, तो ये इसको ऐसे आप याद कर सकते हैं, one two one two four two और वन टू वन, एकदम सिंपल सा, एकदम आसानी से। एक सौ इक्कीस, दो सौ बयालीस और एक सौ इक्कीस, बीच में बस टू फोर वन है, one two one one two one ये याद रहेगा, और बीच में बस ऐसे टू फोर टू, टू का टू का टेबल टू। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है आपका जो आगे कहता है what is polyploidy, what is polyploidy, what is polyploidy. Polyploidy क्या होता है, पॉलीप्लोइडी से आप क्या समझते हैं? तो कहता है देखिए क्या होता है पॉलीप्लोइडी, ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन। ठीक है, नीचे भी इसी का डबल क्वेश्चन आ गया था, इसके लिए माफी चाहेंगे। तो कहता है increase in number of chromosome और set of chromosomes is called polyploidy. जो नंबर बढ़ जाता है क्रोमोसोम का या फिर सेट का नंबर अगर बढ़ जाएगा तो उसको हम लोग बोलते हैं पॉलीप्लोइडी, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आते हैं थर्टीन की तरफ। थर्टीन क्या कहता है, ध्यान से देखिएगा।
देखिए ये जो वीडियो मैं शूट कर रहा हूँ और जो एडिट कर रहा हूँ सब कुछ मोबाइल से होता है, इसके कारण थोड़ा सा आपको दिक्कत हो सकता है, थोड़ा सा क्वालिटी में, थोड़ा सा ऐसे ये जो आपका देख सकते हो ये बार बार इधर उधर हो जाता है, इसमें थोड़ा सा स्टेबिलिटी में, तो इसके लिए माफ़ी चाहेंगे। पीसी है नहीं तो बहुत ज़्यादा उसमें दिक्कत होता है, वो है भी तो डेड पड़ा हुआ है, ठीक है, रिपेयरिंग हो नहीं रहा है और उतना ज़्यादा ऐसे रेवेन्यू आता नहीं है कि ऐसे आदमी लैपटॉप ले ले, तो इसके लिए जब तक ऐसे मोबाइल से ही काम चल रहा है तो इसको थोड़ा सा इग्नोर करेंगे और बस क्वेश्चन पर आप ध्यान देना, बाकी ये सब तो इसका कोई दिक्कत नहीं है। चलिए तो कहता है क्या क्वेश्चन नंबर थर्टीन नंबर देखिएगा ध्यान से, कहता है what is multiple alleles. Multiple alleles क्या होता है, मल्टीपल एलीज क्या होता है, तो मल्टीपल एलीज आपका जो होता है, एलीज जो होता है क्या होता है, तो it is present more than two alleles of a gene, ठीक है, जीन का दो एलीज होता है। Next, what is difference between D N A और R N A R N A, इसको एकदम रट्टा मार के जाना है, ये एम वी वी आई में से एक है, जब भी एग्जाम हो तो इसको जरूर पढ़ लेना। Chemistry में भी D N A R N A और Biology में भी डी एन ए आर एन ए आपका बहुत एक रामबाण वाला क्वेश्चन है, ठीक है। हर साल का क्वेश्चन उठा करके देख लेना, डी एन ए आर एन ए आपको हमेशा मिलेगा। अगर Biology में नहीं पूछा तो Chemistry में पूछ देगा, और Chemistry में नहीं पूछा तो Biology में पूछ देगा, देख लेना आप हर साल का क्वेश्चन उठाकर देख लो प्रीवियस ईयर का। चलो तो कैरेक्टर पहले देख लो, एक साइड में जो लिखा है आप इस तरीके से लिखो या फिर डायरेक्ट लिखो, आपके ऊपर का है, लेकिन लिखना जरूर। एक तरफ कैरेक्टर है, दूसरा डी एन ए और आर एन ए का डिफ्रेंसिएशन। तो देखो नाइट्रोजन बेस पे हमने डिफरेंस किया है पहले, तो thymine and cytosine, adenine and guanine. फिर इसी में आपका आर एन ए में होता है क्या है, तो uracil uracil and cytosine, adenine and guanine, ठीक है, ये नाइट्रोजन के बेस पर। शुगर के बेस पे देखिएगा तो डीऑक्सीराइबोस शुगर और राइबोस शुगर, ठीक है। नेक्स्ट आते क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की तरफ, what are Okazaki fragments and what enzymes join them. Okazaki fragments क्या होता है, ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स क्या होता है और कौन सा एंजाइम इन्हें ज्वाइन करता है। तो देखिए, a small fragment of lagging of lagging strand of D N A that contains numerous nucleotides D N A nucleotides D N A ligase join them, ठीक है। तो देखो ध्यान से, इसी में है एक small fragment of lagging strand strand थोड़ा सा छोटा फ्रेगमेंट जो डी एन ए का होता है वो न्यूमरस जो न्यूक्लियोटाइड्स को जो कंटेन करता है वो हमारा क्या कहलाता है आपका, तो ओकाजाकी। अब इसी में जो ओकाजाकी में कौन सा एंजाइम ज्वाइन करता है, तो डी एन ए लाइगेज एंजाइम उनको ज्वाइन करता है। कोई दिक्कत? चलिए क्वेश्चन नंबर आते हम लोग सिक्सटीन की तरफ। डिफाइन ओपेरॉन, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है, डिफाइन ओपेरॉन, डिफाइन ओपेरॉन। तो ओपेरॉन कहता है a group of genes making up a regulatory और कंट्रोल यूनिट। वैसा जीन्स जो कि ऐसे रेगुलेटरी और कंट्रोल यूनिट को ऐसे क्या मेल करके बनाता है वो हमारा ओपेरॉन होता है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की तरफ, what is reverse transcription. ये भी आपका एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है। इसका रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन कैसे लिखेंगे, ठीक है, सॉरी रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन क्या होता है, तो reverse transcription R N A D N A R N A protein, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर आते हैं एटीन की तरफ, major function of gene is, what is the major function of gene.
तो मेजर फंक्शन आपका जीन का दो होता है, जेनेटिक इन्फॉर्मेशन और रेप्लिकेशन। जेनेटिक इन्फॉर्मेशन और रेप्लिकेशन, ये दो चीज़ आपका जीन ऐसे करता है, दो काम आपका जीन ऐसे काम करता है, जेनेटिक इन्फॉर्मेशन को प्रोवाइड करता है, रेप्लिकेशन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइनटीन की तरफ कहता है, ये देख सकते हो एक सीक्वेंस लिखा हुआ A U G C C G is base sequence in M R N A. M R N A का ये बेस सीक्वेंस है, तो आपको बेस सीक्वेंस लिखना है डी एन ए का। तो डी एन ए का जैसे एम आर एन ए का A U G C C G होता है, तो आपका डी एन ए का T A C G G C होता है, ठीक है, T A G C C G, T A C G G C होता है आपका ये डी एन ए का। और ये बेस सीक्वेंस अगर आपको नहीं समझ में आता होगा तो आप लोग कमेंट करके बताना, उस पर एक special video only base sequence का ऐसे बना दिया जाएगा, क्योंकि बेस सीक्वेंस से क्वेश्चन आते हैं, आप लोग कमेंट कर देना। Next question number twenty, what is peptide bond. Peptide bond क्या होता है? तो पेप्टाइड बॉन्ड वैसा बॉन्ड है जो कि दो अमीनो एसिड के बीच में बनता है, ठीक है, दो अमीनो एसिड के बीच में जो बॉन्ड बनेगा उसको हम लोग बोलते हैं पेप्टाइड बॉन्ड। तो a bond between two amino acid is called peptide bond, ठीक है। तो यही थे हमारे दोस्तों टोटल। एक और क्वेश्चन
क्वेश्चन की तरफ कहता है what is main source of variation in gene pool. Main source बताइए वेरिएशन होने का जीन पूल में, जीन पूल का वेरिएशन का मेन सोर्स, जीन पूल का वेरिएशन का मेन सोर्स। आपसे फिर से मैं बता दूं, पूल बोल रहा है जीन पूल का वेरिएशन का मेन सोर्स क्या होता है। तो जीन पूल का वेरिएशन का मेन सोर्स होता है, आपके स्क्रीन पर दो होता है, जेनेटिक ड्रिफ्ट और genetic gene migration. Question number next आते हैं ट्वेंटी टू की तरफ, तो कहता है how the gene expression is carried out at translocation level. कैसे जो जीन एक्सप्रेशन है वो बाहर निकलता है ट्रांसलोकेशन लेवल पे, ठीक है। तो इसको आप ऐसे पी डी एफ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप कमेंट कर सकते हो, पी डी एफ आपको मिल जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू क्या कहता है, यानी कि टू नंबर कहता है gene expression occurs by repressible regulation control और negative control and and by positive control और इंडसिबल कंट्रोल प्रोसेस। तो आप देख सकते हो कि जीन का एक्सप्रेशन जो है वो ऑकर्स होता है repressible regulation control, negative control and by positive control और इंड्यूसिबल कंट्रोल प्रोसेस। इसको याद रखेंगे। चलिए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो आपके स्क्रीन पर है, what are the terms given by Benzer for genes. कौन कौन से टर्म्स गिवन है बेंजोर के द्वारा जीन्स के लिए। What are the terms given by Benzer for genes. तो देखो बेंजोर के द्वारा जो टर्म दिया गया है वो cistron was given by Benzer, ठीक है, बेंजर, सिस्ट्रॉन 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 दिया गया, याद रखिएगा। Next question, question number twenty four, what is tissue culture. एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है, एक one of the important question में से एक है आपके बोर्ड एग्जाम्स के लिए। What is tissue culture. Tissue culture क्या होता है, टिश्यू कल्चर से आप क्या समझते हैं? तो आपके जो स्क्रीन पर है
Twenty four number कहता है it is a technique of maintaining and growing plant cells. ये एक ऐसा टेक्निक है जिसमें कि हम लोग मेंटेन करते हैं और ग्रो करते हैं प्लांट सेल्स को, टिश्यू को, ऑर्गन्स को, specially on artificial medium in suitable containers under control environment condition. ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। चलिए आते हैं next question, question number twenty five की तरफ। कहता है आपके स्क्रीन पर name some genetically engineered crop plants. कुछ ऐसे आपको ऐसे क्रॉप प्लांट्स का आपको नाम बताना जो कि जेनेटिकली इंजीनियर्ड है। ठीक है, तो देखिए B T cotton, golden rice, transgenic tobacco, उसके बाद फ्लोर सौर, ये सारे के सारे आपका जेनेटिकली इंजीनियर्ड हैं। चलिए next question, question number twenty six क्या कहता है, what is apiculture and sericulture. ये आपका one of the most important question में से एक है, V V I question में से एक है, एपीकल्चर एंड सेरीकल्चर। चलिए कहता है एपीकल्चर क्या होता है, तो पहले देखो, it is rearing of honey bees for obtaining honey and bee wax. ये हनी का पालन पोषण किया जाता है, उसको एपीकल्चर बोलते हैं, जिसमें कि हनी को हम लोग पालते हैं उसके हनी और बी वैक्स के लिए। ठीक है, चलिए तो ये अब आते हैं सेरीकल्चर। तो सेरीकल्चर हम लोग सिल्क वर्म को ऐसे उसमें पालन पोषण करते हैं उससे सिल्क निकालने के लिए। It is an art for breeding of silk worm to produce silk. चलिए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जो आपके स्क्रीन पर है, what is special about Bacillus Bacillus thuringiensis. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए Bacillus thuringiensis is a soil bacterium, एक सॉइल बैक्टीरिया है, सॉइल में कीड़ा, सॉइल में रहने वाला बैक्टीरिया है, that produce cry protein which kill certain insects. कुछ प्रोटीन को ऐसे ये ऐसे आ, क्या करता है, प्रोड्यूस करता है जो कि कुछ इंसेक्ट्स को ऐसे मार गिराता है सॉइल में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट की तरफ, what do you mean by biopiracy. Biopiracy से आप क्या समझते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए some organisation and multinational companies exploit and patent biological resource of their nation without proper authorization is called biopiracy. एक तरह से इलीगल धंधा भी इसको कह सकते हैं। तो कुछ ऑर्गेनाइजेशन और जो मल्टीनेशनल कंपनीज होते हैं वो एक्सप्लॉइट एंड पेटेंट कर लेते हैं बायोलॉजिकल रिसोर्स को बिना नेशन को, बिना other nation without paper authorization, बिना मतलब नेशन से कुछ भी ऐसे अथॉरिटी लिए हुए बिना पेपर ऑथराइजेशन के इलीगल धंधा को वो काम मतलब कहते हैं ना कि इलीगल अपना लिए तो वो काम करते हैं, जिसको बोलते हैं बायोपायरेसी। क्वेश्चन नंबर क्या है आपके ट्वेंटी नाइन आपके स्क्रीन पर, what is role of Bacillus thuringiensis. आपको तो मैंने बता दिया कि एक बैक्टीरिया में जो कि सॉइल में पाया जाता है, अब इसका रोल क्या है, ये क्या काम करता है, तो ये ध्यान से सुन लो। तो कहता क्या है, Bacillus thuringiensis produce cry protein which is lethal to pest. ठीक है, जो कि एक एक आपका पॉइजन की तरह काम करता है किसी भी इंसेक्ट के लिए, अभी थोड़ा देर पहले मैंने बताया। क्वेश्चन नंबर थर्टी कहता है what is gene therapy.
What is gene therapy, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैंने पिछली वीडियो में मैंने इसको ऐसे डिस्कस किया था और इसको मैंने बताया था कि इसको आपको मिस नहीं करना, ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो जीन थेरेपी आपको कहता है technique of genetic engineering to replace a family gene by a normal healthy functional gene. देखिए वैसा टेक्निक जो कि इंजीनियरिंग के द्वारा एक रिप्लेस कर दे फैमिली जीन को नॉर्मल हेल्दी फंक्शनल जीन से, उसको कहते हैं जीन थेरेपी। ठीक है, कोई दिक्कत। Next question, question number thirty one क्या कहता है, what is vaccines. देखो वैक्सीन के बारे में हर बार आप फिक्स कर लो, दो हज़ार पच्चीस छब्बीस तक तो आपको वैक्सीन के बारे में हर सब्जेक्ट में आपसे क्वेश्चन जरूर पूछेगा। फिजिक्स को छोड़ करके बाकी सारे सब्जेक्ट में आपसे वैक्सीन के बारे में क्वेश्चन पूछने वाला है, हिंदी में भी इंग्लिश में भी। चलिए तो वैक्सीन क्या होता है, तो vaccine are are preparation of extract of dead which on evaluation into healthy person provide temporary or permanent active or passive immunity by inducing antibody formation। तो बस जान चुके हैं, देखिए वैक्सीन ऐसा एक फार्मूला होता है, ऐसा एक हम लोग का केमिकल हेल्दी सब्सटेंस है जो कि टेम्पररी और परमानेंट एक एक्टिव और पैसिव इम्यूनिटी सिस्टम इम्यूनिटी प्रदान करता है। आप उसको कह सकते हो कि एंटीबॉडी ऐसे बॉडी में फॉर्म फॉर्मेशन करता है, वो हम लोग का कहलाता है वैक्सीन। तो यही थे क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है, name some antibodies antibiotics, sorry मैंने एंटीबॉडीज़ पढ़ दिया, name some antibiotics produced by micro organism. आपको कुछ एंटीबायोटिक्स के नाम आपको बताने हैं जो कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म से प्रोड्यूस होते हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों क्वेश्चन को पूरा ध्यान से देखिएगा, समझिएगा, एग्जाम में आपके आने के लिए काफ़ी ज़्यादा चांसेस है, सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। आप चाहो तो इसका पी डी एफ ले सकते हो हमें कहीं से भी कमेंट करके, और नहीं तो आप लिख करके पॉज करके जैसे आपको याद करना आप वैसे कर सकते हो। मेरा जो ये फ्रेम रेट वगैरह होता है थोड़ा सा आपको इसके एडिटिंग में थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है, क्योंकि सारा काम मेरे प्यारे दोस्तों करता हूँ तो उस मोबाइल से ही, और मोबाइल भी उतना अच्छा खासा है नहीं, तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होता है। इसके लिए ऐसे माफ़ी चाहेंगे। अगर अगर सक्सेस चलता है, ज़्यादा बेहतरीन आप लोग का रिस्पॉन्स मिलता है तो ज़रूर ऐसे पी सी या लैपटॉप से ऐसे फिर वीडियोज़ को ऐसे लाने की कोशिश करेंगे अगर परचेस हो गया तो। तो चलिए पहला क्वेश्चन आज की इस क्लास का, जो कि अगर देखा जाए तो इस वीडियो का thirty two question, name some antibiotics produced by micro organism. कुछ एंटीबायोटिक्स के नाम बताइए जो कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म के द्वारा पैदा होते हैं। तो देखिए पेनिसिलिन एक एंटीबायोटिक है जो कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूस करता है, नियोमाइसिन, स्ट्रेप्टोमाइसिन, टेट्रासाइक्लिन, टेरामाइसिन और एरेथ्रोमाइसिन। इसमें से बहुत सारे नाम आपने सुने होंगे जो कि आपके जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है ना, ये सारे के सारे एंटीबायोटिक्स प्रोड्यूस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आते हैं हम लोग अब थर्टी थ्री के तरफ, तो वो आपके स्क्रीन पर कहता है what is isolation of genetic material. एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, what is isolation of genetic material. ध्यान से देखिएगा मेरे प्यारे दोस्तों, कहता है finding out of D N A molecule from the desired cells with lysozyme और सेल्यूलोज और chitinase called as isolation of genetic material. यहाँ मैंने इसको छोड़ दिया है, यहाँ पर कॉल्ड एज लिख लेंगे। चलिए तो आपको डी एन ए मॉलिक्यूल्स, ठीक है, जो डिजायर्ड सेल्स है आपका लाइसोजाइम और सेल्यूलोज या फिर चिटिन चिटिनेज में से अगर आप ऐसे डी एन ए मॉलिक्यूल को फाइंड करोगे, फाइंड आउट कर लेते हो, उसी को हम लोग कहते हैं आइसोलेशन ऑफ जेनेटिक मटेरियल। आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी टू की तरफ। थर्टी टू कहता है what is difference between transformation and transduction. मेरे प्यारे दोस्तों एक बात को आप याद रखना, एक चीज़ को याद रखना कि बिहार बोर्ड का अगर आप लोग एग्जाम दे रहे हो, किसका, धुन प्यार से सुन लो, बिहार बोर्ड यानी कि बी एस ई बी का अगर एग्जाम दे रहे हो, फिजिक्स का हो, Chemistry का हो, Biology का हो या फिर अदर आर्ट्स हो या कॉमर्स हो, अगर डिफरेंस के क्वेश्चन है ना मेरे प्यारे दोस्तों, आपको डिफरेंस के क्वेश्चन बिल्कुल भी नहीं छोड़ने हैं। डिफरेंस बिटवीन क्वेश्चन जो भी आपको मिले उसको बहुत मन से पढ़ लेना, वो क्वेश्चन आपको लड़ जाएगा। डिफरेंस बिटवीन के क्वेश्चन पे मैंने एक स्पेशल वीडियो भी मैंने बना रखा है कि कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है। तो डिफरेंस बिटवीन जब भी क्वेश्चन आए तो उसको पूरा का पूरा रट्टा मार जाएंगे। तो आपसे अभी डिफरेंस पूछ रहा है ट्रांसफॉर्मेशन एंड ट्रांसडक्शन, तो चलिए इसको डिफरेंस करते हैं। तो ट्रांसफॉर्मेशन क्या होता है, ट्रांसडक्शन क्या होता है, दो नंबर का क्वेश्चन, इसलिए मैंने बस एक एक पॉइंट में डिस्कस किया है। पाँच नंबर का होता तो उसको लंबे तरीके से एक्सप्लेन करते हैं। कहता है change in genetic constitution of an organism by picking up genes present in the medium. देखिए चेंज कर देना, जो कि जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशन है किसी भी ऑर्गेनिज्म का, उसको चेंज कर देना। चेंज अगर हम लोग करते हैं उसके जीन्स को उस, उसके मीडियम से निकाल करके, तो उसको हम लोग कहते हैं ट्रांसफॉर्मेशन। चेंज चेंज का मतलब ही क्या होता है, अगर मान लीजिए बॉडी ट्रांसफॉर्मेशन तो नहीं चेंज, आप मान लीजिए पहले बहुत पतले थे तो बहुत ज़्यादा ऐसे अब हेवियर हो गए हैं, बॉडी बिल्डिंग कर चुके हैं, तो ट्रांसफॉर्मेशन हुआ ना, तो आपका चेंज हुआ बॉडी का। इसी तरीके से मान लीजिए बहुत ज़्यादा बल्कि थे, मोटे थे, तो आप ऐसे पतले हो गए तो आपका चेंज हुआ। चलिए अब इसी में फिर ट्रांसडक्शन क्या है, तो ट्रांसडक्शन होता है जेनेटिक में चेंज, ठीक है, जो constitution of an organism through reproduction with virus. आपका ट्रांसडक्शन में चेंज होगा लेकिन जेनेटिक चेंज होगा जो कि आपका ऑर्गेनिज्म में, और किसके द्वारा, तो वायरस के द्वारा, रिप्रोडक्शन विथ वायरस। जब आप ऐसे वायरस के साथ रिप्रोडक्शन कराएंगे तो उसमें जो उसका जो चेंज आएगा वो आपका ट्रांसडक्शन कहलाता है। मेरे प्यारे दोस्तों आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, थर्टी फाइव जो कि आपके स्क्रीन पर है, what is function of restriction endonuclease and ligase. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो रिस्ट्रिक्शन एंड फंक्शन दोनों ध्यान से देखिएगा। कहता है रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस क्या होता है, तो ध्यान से, it cleave D N A duplex at any point except end. देखिए ये डीएनए डुप्लेक्स बना सकता है किसी भी पॉइंट पे, सिर्फ और सिर्फ एंड को छोड़ के, तो आपका रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस कहलाता है। लाइगस होता है bind vector D N A segment with D N A of desired cells. ये बाइंड करता है वेक्टर डीएनए सेगमेंट को किससे, तो डीएनए डिजायर्ड सेल से। आते हैं मेरे प्यारे दोस्तों थर्टी सिक्स के तरफ, कहता है give the name of some antibiotics. पिछले वीडियो में भी मैंने इसको बताया है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है।
तो एंटीबायोटिक्स का थोड़ा देर पहले भी बताया, पेनिसिलिन, नियोमाइसिन, स्ट्रेप्टोमाइसिन, टेट्रासाइक्लिन और टेरामाइसिन, ये सारे के सारे एंटीबायोटिक्स हैं। Thirty seven, give the name of four antibiotics producing organism. अब देखिए एंटीबायोटिक्स का तो नाम हम लोग जान लिए, अब ऐसे चार एंटीबायोटिक्स का नाम बताइए जो कि ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूस करता है। ऑर्गेनिज्म तो देखिए पेनिसिलियम नोटाटम, ये भी एक ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूस करता है। पेनिसिलियम क्राइसोगियम, ठीक है, ये भी एक ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूस करता है। उसके बाद एस्ट्रो स्ट्रेप्टोमाइसिस नोर्सी, उसके बाद स्ट्रेप्टोमाइसिस ग्राइसियस, ये सारे के सारे ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूस करते हैं। चलिए मेरे प्यारे दोस्तों आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जो कि आपके स्क्रीन पर है। कहता है what is difference between cybrid and hybrid. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है मेरे प्यारे दोस्तों, V V I question है, अंडरलाइन करेंगे इसको, याद करेंगे इसको। कहता है what is difference between cybrid and hybrid. आपने अधिकतर हाइब्रिड सुना होगा, हाइब्रिड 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 आपने सुना होगा, साइब्रिड बहुत कम सुनते हैं, ठीक है। तो साइब्रिड और हाइब्रिड में क्या क्या डिफरेंस आपको वो बताने हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों साइब्रिड वैसा होता है, क्या होता है, तो one nucleus of one cells persist and cytoplasm of both cell fuse. देखिए एक न्यूक्लियस एक सेल का जो कि साइटोप्लाज्म है से कंटेन करे दोनों सेल के मिक्सिंग का, फ्यूज होने का, फ्यूजन फ्यूजन हाँ, जो आप ऐसे ड्रैगन बॉल जी अगर देखे होंगे तो बू सागा में ये दिखाया गया था फ्यूजन, हाँ गोकू और पिकलो ने सिखाया था किसे, तो ट्रंक्स एंड गोटेंक्स को, जो कि ऐसे गोटेंक्स बना था और काफ़ी फनी में से था। चलिए हाइब्रिड क्या होता है, तो वही चीज़ का ये फ्यूजन मैंने बताया, अगर वैसे समझ गए तो अच्छी बात है। कहता है हाइब्रिड, तो देखिए हाइब्रिड क्या होता है ना मेरे प्यारे दोस्तों, nucleus of both cells with cytoplasm fused. Nucleus होता है दोनों सेल्स का जिसमें कि ऐसे साइटोप्लाज्म क्या हो, फ्यूज्ड हो, मिक्स हो। आते हैं थर्टी नाइन की तरफ, what is retrovirus. Virus के बारे में फर्स्ट क्लास का वीडियो जो मैंने बताया था तब मैंने उसमें ऐसा वायरस पढ़ाया था, समझाया था। आज रेट्रोवायरस पढ़ा रहे हैं, ठीक है। आज का जो है ये वीडियो लास्ट वीडियो होगा, इसमें ऐसे सारे क्वेश्चन जो फोर्टी सेवन फिफ्टी तक है वो सारे क्वेश्चन आपको डिस्कस कर दिए जाएंगे। तो रेट्रोवायरस क्या होता है, तो ये एक R N A containing virus होता है जो कि रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन को शो करता है, that is H I V virus, ठीक है। एक R N A containing, R N A को जो कंटेन करे वैसा वायरस जो कि आर एन ए को ऐसे कंटेन करता है और रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन को शो करे उसको कहते हैं हम लोग रेट्रोवायरस, जिसमें कि एच I V virus आपका रेट्रोवायरस का एग्जाम्पल है। चलिए क्वेश्चन नंबर आते हैं मेरे प्यारे दोस्तों फोर्टी की तरफ। कहता है what is D N A probe. ये भी एक V V I question है, V V I question है आपके Biology के, V V I question है। What is D N A probe, तो इसका आंसर हो जाएगा it is a single stranded piece of D N A. ये एक single stranded piece of D N A होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर आता है फोर्टी वन की तरफ, कहता है what do you mean by the term in vitro and vivo experiments. In vitro और वीवो एक्सपेरिमेंट से आप क्या समझते हैं, तो देखिए इन विट्रो एक्सपेरिमेंट वैसा एक्सपेरिमेंट जो कि लैब में होता है इन विट्रो एक्सपेरिमेंट, और वीवो एक्सपेरिमेंट वैसा एक्सपेरिमेंट जो कि नेचुरल कंडीशन में ऐसे हम लोग करते हैं उसको बोलते हैं वीवो एक्सपेरिमेंट। कोई दिक्कत कोई डाउट हो तो यारो कमेंट कर लो, कमेंट में कोशिश करेंगे आप लोग ऐसे उसका क्लियर कर दें। चलिए आते हैं क्वेश्चन फोर्टी टू की तरफ जो कि कहता है how Recombinant D N A is formed by the help of genetic engineering. कैसे हम लोग रिकॉम्बिनेंट डी एन ए को बना सकते हैं जेनेटिक इंजीनियरिंग के मदद से। तो चलिए, it is formed by recombinant D N A by technology. Technology के द्वारा हम लोग बना सकते हैं। कोई डाउट? यकीन करो गर्मी इतना ज़्यादा है ना कि मेरे फेस और पूरा का पूरा जो मेरा बॉडी है ना पूरा पसीने से भीग चुका है, ठीक है। हेवी माइक तो है नहीं, नॉर्मल सा माइक है बोया का, तो फ़ैन भी ऑन नहीं कर सकते, बहुत ज़्यादा आवाज़ आने वाला है। तो इस गर्मी में जो इतना मेहनत कर रहे हैं तो आप लोग भी मेहनत करना, थोड़ा सा याद कर लेना, बस यही रिक्वेस्ट रहेगा, ताकि आप लोग कम से कम बाद में ये तो बोल सको कि हाँ किसी ने बताया था, किसी भाई ने ऐसे सजेस्ट किया था कि सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट में से एक है, तो उसको थोड़ा पढ़ लिए, ठीक है। और अभी मेरा अगर देखा जाए तो मैंने जो शर्ट पहना है ये पूरा भीग चुका है और मेरा जो पूरा फेस है ना वो भी पसीने से, और मेरा जो पसीना है वो पूरा पूरा जिससे मैं अभी रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ उस पर पसीना टप टप जिसको बोलते हैं ना चूना, वो ऐसे भी गिर रहा है, ठीक है। तो फेस कैम तो कर नहीं रहे हैं तो आपको पता चल जाता है। खैर चलिए क्वेश्चन में आते हैं। तो आप लोग बस जो मेहनत कर रहे हैं उस मेहनत का आप लोग फल इतना ही देना कि आप लोग इसको याद कर लेना। क्वेश्चन नंबर आते हैं फोर्टी थ्री की तरफ। What is D N A primer? D N A primer क्या होता है? डी एन ए प्राइमर वह क्या होता है, तो ध्यान से सुनिए। It is the synthetic small segment of D N A. ये एक छोटा सा पार्ट है डी एन ए का जो कि कॉम्प्लीमेंट्री होता है segment of a D N A, specific किसी खास डी एन ए का। कोई दिक्कत? चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर की तरफ। Give the exam give the name of natural natural polymer which is extracted from seaweed. Sea algae से जो पॉलीमर निकलता है आप उसका नाम बताइए। तो सी एल्गी से एक ही पॉलीमर निकलता है अगर, और इस अगर को रट्टा मार के जाना बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है, और अगर पे खासा क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी पूछते हैं तो अगर को थोड़ा पढ़ भी लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव की तरफ मेरे प्यारे दोस्तों। D N A and proteins are macromolecules, which among the two is bigger and how. D N A और जो प्रोटीन है, दो आपका है डी एन ए और प्रोटीन, ये तो माइक्रोमोलिक्यूल्स है, तो बताना है कि इसमें से बड़ा कौन है और कैसे है। तो देखिए डी एन ए आपका जो है ये बिगर है किससे? प्रोटीन से। डी एन ए आपका D N A is bigger than proteins because protein is produced by coding a strand of D N A, ठीक है। क्यों? क्योंकि जो प्रोटीन प्रोड्यूस करता है वो डी एन ए ही प्रोड्यूस करता है, वो भी कोडिंग स्ट्रैंड, तो इसीलिए डी एन ए बिगर होता है प्रोटीन से। आते हैं मेरे प्यारे दोस्तों फोर्टी सिक्स के तरफ। पूरा जो पसीने से मेरा मोबाइल पूरा भीग चुका है, पसीना जो है ना वो पूरा पूरा मोबाइल पर ऐसे गिर रहा है और उसको मैं पोंछ भी नहीं सकता हूँ क्योंकि पूरा का पूरा डिस्प्ले आपका इधर से उधर हो जाएगा। खैर चलिए, what is symbiosis, name two types of symbiosis, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फोर्टी सिक्स। देखिए तो सिम्बायोसिस एक रिलेशन है दो लिविंग इंडिविजुअल्स का डिफरेंट स्पीसीज में, जो कि आइदर या तो बेनिफिटेड हो या फिर नहीं हो। पहला म्यूचुअलिज्म जिसमें दोनों बेनिफिटेड हो, दूसरा कॉमेंसलिज्म जिसमें एक बेनिफिटेड हो बट दूसरा बेनिफिटेड लेकिन हार्म नहीं हो। देखो फिर से एक बार समझ लो, सिम्बायोसिस वैसे को कहते हैं, वैसा रिलेशनशिप दो लिविंग बीइंग के बीच में रिलेशनशिप। अब मान लीजिए ऐसे एक नॉर्मल एग्जांपल सेक्स का एग्जांपल ले लेते हैं, ठीक है, थोड़ा सा ऑफेंड मत होना, मैं उसको एक्सप्लेन कर देता हूँ। कहते हैं कि अगर सेक्स की बात करें तो लड़कों को ज़्यादा ऐसे उसकी ज़रूरत पड़ती है, लेकिन ऐसा नहीं है, लड़कियों को भी उसका ज़रूरत होता है और लड़कियों को भी। अब फ़र्क यहाँ पर यह है ना कि लड़के पाँच से दस मिनट में मान लीजिए जो उनका कैपेसिटी है उसमें वो ऐसे सेटिस्फाई होकर के ख़त्म कर देते हैं, लेकिन लड़कियों में ऐसा नहीं है, उनको थोड़ा सा लॉन्ग टर्म के लिए चाहिए होता है, तो उन्हें थोड़ा सा दिक्कत होता है। और इसीलिए कहते हैं कि लड़कियों के लिए बोलते हैं कि सेक्स पसंद नहीं है या फिर सेक्स उनके लिए नहीं है लड़कों के लिए, तो ये गलत बात है। तो इसमें क्या होता है, देखो लड़कों का तो फ़ायदा कि अपना दस मिनट में काम हो गया तो उनका बेनिफिटेड है, ठीक है, लेकिन लड़कियों का उससे ज़्यादा मिलेगा तो उनको अच्छा है, उनको अच्छा लगेगा, उनको सेटिस्फैक्शन मिलेगा, लेकिन उनको कोई हानि नहीं है। तो इसी तरीके से सिम्बायोसिस भी है कि अगर आप ऐसे रिलेशनशिप कोई दो लिविंग इंडिविजुअल्स में है तो डिफरेंट स्पीसीज के साथ रखिए, ठीक है, जिसमें कि दोनों को दोनों स्पीसीज को फ़ायदा हो, लड़का लड़की दोनों को फ़ायदा हो। तो देखिए फ़ायदा दोनों के इसमें एक मैंने दोनों बता दिया, दोनों अगर लॉन्ग कर लेते हैं तो दोनों का फ़ायदा, दोनों को ज़्यादा ऐसे ज़्यादा ऐसे प्लेजर मिलने वाला है। इसी तरीके से दोनों को फ़ायदा तो म्यूचुअलिज्म और कम्युनलिज्म, जो कि दस मिनट में लड़के अपना काम खत्म करके उसके बाद ऐसे छोड़ देते हैं, तो फिर सिर्फ और सिर्फ फ़ायदा लड़के का, लड़कियों का क्या होता है तो उसमें लड़कियों का कोई नुकसान भी नहीं है। तो ये आपका कॉमन कॉमेनेसलिज्म। तो I hope so कि इसमें आपको कोई दिक्कत ना हो, कोई डाउट हो तो कमेंट कर लेना। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन की तरफ। I hope so कि ये लास्ट ही क्वेश्चन है हमारे इस वीडियो का। Name the types of ecological pyramid. Ecological pyramid के आपको टाइप्स बताने हैं। तो देखिए इकोलॉजिकल पिरामिड के तीन टाइप्स होते हैं। ये जो देख रहे हो, ये जो <laughs> लाइन बन जा रहा है, ये पूरा पूरा पसीना जो है ना वो गिरा हुआ मोबाइल पे, इसके कारण से ये सीधा नहीं बन पा रहा है। यहाँ पर नहीं है लेकिन ये पूरे पूरे डिस्प्ले पे गिरा हुआ है। तो देखिए पिरामिड ऑफ नंबर, <laughs> तो ये माफ़ कीजिए, देखिए कैसे गलत हो जा रहा है। Pyramid of number, pyramid of number, pyramid of biomass और उसके बाद पिरामिड ऑफ एनर्जी। तो ये तीन होता है पिरामिड किस चीज़ के मेरे प्यारे दोस्तों, तो आपके इकोलॉजिकल पिरामिड होते हैं। तो आशा करते हैं कि ये सारे के सारे मैंने एक से लेके सैंतालीस तक मैंने क्वेश्चंस को डिस्कस किया है, ठीक है। अगर आपने चारों वीडियो देखे होंगे तो अच्छी बात है, और वैसे इन सभी का कलेक्शन वीडियो एक में आने वाला है, इन सभी का कलेक्शन वीडियो एक में आप लोग को मिल जाएगा, सैंतालीस क्वेश्चन एक साथ, ठीक है। ये पीडीएफ इसका आप लोग जरूर ले लेना, आप लोग से रिक्वेस्ट रहेगा कि पीडीएफ इसका जरूर ले लेना। मिलेंगे अगले वीडियो में। अगला वीडियो जो आने वाला है वो फिजिक्स का, Chemistry का और Biology का, तीनों एक साथ। अब ये कंप्लीट हो गया ना, मैंने एक दिन का डिले ले लिया इसलिए क्योंकि फिर तीनों चलेगा तो एक साथ सेम सब्जेक्ट सेम सेट, क्योंकि ताकि कोई दिक्कत नहीं हो, तो इसीलिए मैंने समय लिया, क्योंकि पार्ट वन सभी का एक एक दिन का जो है वो कंप्लीट किए है, पार्ट टू आपका एक दिन में ही तीनों मिलेंगे। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।
आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। नहीं पसंद आया तो कोई बात नहीं, डिसलाइक कर सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में।
मेरे प्यारे दोस्तों, पूरे की पूरी जो क्लास थी Biology की वो तैंतीस मिनट्स ओवरऑल चला। अब हम लोग बढ़ रहे हैं अपने Chemistry के तरफ। इसमें भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम लोग डिस्कस करेंगे, जैसा कि आपने Biology में देखा तो Chemistry के भी तैंतीस क्वेश्चंस को हम लोग देखने वाले हैं। तो चलिए आते हैं Chemistry के पहले क्वेश्चन की तरफ, ध्यान से देखिएगा। और यारों इतना मेहनत करने के लिए वीडियो को एक लाइक ज़रूर करना, ठीक है। पिछले डेढ़ घंटे से हम लोग जो पिछला जो थर्टी थ्री मिनट्स और आगे और भी एक घंटा जो हम लोग करने वाले हैं क्लास जो आपका चलेगा, उस मेहनत के लिए आप लोग एक लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले फ्यूचर में आपको ऐसे कोई दिक्कत ना हो। और अगर नोटिफिकेशन आपके पास नहीं जाता है तो ज़रूर से ज़रूर ऐसे आप ऐसे Educational Bugs चैनल को सर्च जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि सब्जेक्टिव क्वेश्चंस आपको यही मिलेगा। चलिए आते हैं हम लोग अपने Chemistry के पहले क्वेश्चन की तरफ। तो पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं, ध्यान से इसको भी देखिएगा और आखिर में फिर हम लोग चलेंगे फिजिक्स की तरफ। पहले क्वेश्चन की तरफ पहला क्वेश्चन जो आपकी स्क्रीन पर है वो ये है, कहता है जस्ता के मुख्य अयस्कों के नाम बताइए। जस्ता के आपको मुख्य अयस्कों के नाम बताना है। तो जस्ता के यहाँ मुख्य अयस्क यहाँ पर चार दिए हुए हैं, कैल्शियम, जिंक ब्लेंड, जिंसाइड और फ्रैंकलाइट। इसको आप ऐसे याद कर लेंगे, ठीक है। तो जस्ता के ये प्रमुख चार अयस्क है, ठीक है, याद रखेंगे इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं मेरे दोस्तों। तो कहता है गैंग क्या है, what is gang, और ये सब ऑब्जेक्टिव में भी बन सकता है तो याद रखेंगे, ठीक है। तो गैंग वो चीज़ होता है, अयस्क में उपस्थित अशुद्धियों को गैंग कहते हैं, ठीक है, याद रखेंगे। अयस्क में जो प्रेजेंट होता है आपका इम्प्योरिटीज, उसको हम लोग गैंग कहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर सिलिका हो गया, लाइमस्टोन हो गया, और और भी दो आप एग्जाम्पल लिखना हो तो आप लिख सकते हो। नेक्स्ट आ जाइए क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। तो थ्री कहता है सी एच फोर में कार्बन संकरण क्या है। सी एच फोर जो आपको दिख रहा है इसका कार्बन संकरण क्या है, तो आपको कार्बन संकरण पता है कि सी एच फोर में S P S P three होता है। नेक्स्ट फोर नंबर की तरफ आइए तो कहता है ओलियम का सूत्र क्या है। दोस्तों पूछ रहा है आपसे कि ओलियम का सूत्र क्या है, और ये पूछता है बार बार, ये V V I question में से एक है, इसको रट्टा जरूर मार के जाएंगे। तो ओलियम का सूत्र होता है H two S two O seven, H two S two O seven oleum का सूत्र होता है। चलिए आते हैं हम लोग दोस्तों पांच नंबर क्वेश्चन की तरफ। कहता है नाइट्रोलियम क्या है, नाइट्रोलियम क्या है, नाइट्रोलियम क्या है। तो नाइट्रोलियम क्या होता है, तो हमको पता है कि कैल्शियम साइनाइड जो कि C A C N two एवं कार्बन के मिश्रण को नाइट्रोलियम कहा जाता है, ठीक है, ये हम लोग जानते हैं। और इसका सूत्र होता है, इसका ये केमिकल फार्मूला, इसको याद रखना, C A C N two plus C होता है। चलिए तो पाँच नंबर क्वेश्चन देख चुके हैं। छठा नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर कहता है H three P O three में फास्फोरस का ऑक्सीकरण संख्या बताइए। फास्फोरस का यानी कि P का आपको ऑक्सीकरण संख्या बताना है, P का आपको ऑक्सीकरण संख्या बताना है। तो P का ऑक्सीकरण संख्या जब निकालोगे तो थ्री आने वाला, अभी प्लस थ्री। चलिए नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। कहता है एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन का ज्यामितीय आकृति क्या होता है। तो एस पी थ्री का आप लोग पढ़े होंगे टेट्राहेड्रल होता है, तो इसको याद रखेंगे सेवन नंबर क्वेश्चन का। चलिए एट नंबर क्वेश्चन की तरफ आते हैं। तो कहता है D two S P three hybridization का ज्यामितीय आकृति क्या होता है, तो D two S P three का ऑक्टाहेड्रल होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं।
तो कहता है अमॉर्फस सॉलिड क्या है, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है। अमॉर्फस सॉलिड बहुत बार पूछा जाता है, तो इसको याद रखेंगे। तो अमॉर्फस सॉलिड का बस एग्जांपल पूछ रहा अभी आपसे, इसका मैंने फिर डिफिनीशन भी मैंने क्वेश्चन इंक्लूड किया कि what is amorphous solid, नीचे के जब साठ क्वेश्चन पढ़ोगे तो उसमें यह ऐड है। तो अमॉर्फस सॉलिड का example glass, rubber, plastic, starch, protein etcetera etcetera. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं टेन की तरफ। कहता है, और कमेंट करके नीचे बताना कि कितने के क्वेश्चंस के आंसर आप लोग को याद थे, जरूर कमेंट करना। एंटी फेरोमैग्नेटिक ऑक्साइड का उदाहरण दीजिए। एंटी फेरोमैग्नेटिक ऑक्साइड का उदाहरण दीजिए। तो एंटी फेरोमैग्नेटिक ऑक्साइड का उदाहरण है C R two O three, C R two O three, F two O three, M N O और बी टू ओ थ्री। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन इलेवन की तरफ आते हैं। कहता है पच्चीस डिग्री ताप पर जल का मोलालता एवं मोलरता बताएं। पच्चीस डिग्री आपका तापमान है, उस पर आपको जल का मोलरता, मोलालिटी और मोला मोलालिटी आपको बताना है। तो इसका पचपन पॉइंट पाँच डिग्री होता है, इसको याद रखेंगे। चलिए क्वेश्चन में आते हैं बारह के तरफ। तो एच जी धातु का अयस्क लिखिए, मर्क्यूरी का आप इसका अयस्क लिखिए तो एच जी एस होता है, ठीक है, सिनेबार। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अर्जेंटाइन किस धातु का अयस्क है? तो ये सिल्वर का होता है, इसको याद रखेंगे। अर्जेनाइट है, अर्जेंटाइन नहीं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आते हैं, पायस का उदाहरण दे। पायस का उदाहरण आप लोग का बहुत सारा है, मिल्क हो गया, कॉड लिवर ऑयल हो गया, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की तरफ आते हैं बच्चों। कहता है टेट्रा टेट्राहेड्रल वॉइड एवं स्फीयर के रेडियस का अनुपात क्या होता है? और ये आपका one of the most important question में से एक क्वेश्चन है, इसको जरूर रट्टा मारेंगे। टेट्राहेड्रल वॉइड और रेडियस का स्फीयर का जो आप अनुपात निकालोगे तो zero point two two five होता है, जो कि इसका आपका ये फॉर्मूला यहाँ पर है, इसे आप सॉल्व करके निकाल सकते हो। चलिए क्वेश्चन आते हैं सिक्सटीन की तरफ। ऑक्टाहेड्रल वॉइड का रेडियस एवं स्फीयर का रेडियस का अनुपात होती है, तो इसका आपका जीरो पॉइंट फोर फोर होता है, इसको याद रखें, zero point four one four. Question number seventeen की तरफ आते हैं तो कहता है विशिष्ट प्रतिरोधी की इकाई क्या होती है? विशिष्ट प्रतिरोधी की तो इकाई क्या होती है? तो ओम सेंटीमीटर होता है विशिष्ट प्रतिरोधी की इकाई। चलिए क्वेश्चन नंबर आते हैं हम लोग दोस्तों एटीन की तरफ। तो कहता है विशिष्ट चालकता का मात्रक क्या होती है? विशिष्ट चालकता का मात्रक क्या होती है? तो ओम इनवर्स सेंटीमीटर इनवर्स। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइनटीन की तरफ बढ़ते हैं। कहता है मोलर चालकता का मात्रक क्या होता है? तो मोलर चालकता का मात्रक ohm inverse centimetre square mole inverse होता है, इसको याद रखेंगे। चलिए क्वेश्चन आता है ट्वेंटी की तरफ बच्चों। तो ट्वेंटी कहता है मोलर चालकता पर तनुता का प्रभाव क्या होता है? तो मोलर चालकता का तनुता का प्रभाव क्या होता है? तो विद्युतीय घोल को तनु करने पर मोलर चालकता का मान बढ़ जाता है, तो ये होता है। क्वेश्चन से तो कहता है दोस्तों पहला क्वेश्चन आपका कि लाफिंग गैस का सूत्र क्या होता है? तो लाफिंग गैस का सूत्र नाइट्रोस ऑक्साइड को लाफिंग गैस कहा जाता है, इसका सूत्र एन टू ओ होता है। तो ये याद रखेंगे कि लाफिंग गैस का सूत्र एन टू ओ होता है, N two O, N two O laughing gas सूत्र equals to N two O. Twenty two की तरफ आते हैं दोस्तों। कहता है अमोनिया का ज्यामितिक आर्थिक आकृति क्या होता है? तो दोस्तों अमोनिया का एन एच थ्री होता है ज्यामितीय आकृति, ठीक है, जिसको कि पिरामिडियल इसको बोला जाता है। तो याद रखेंगे N H three plus pyramidal. Next question की तरफ आते हैं दोस्तों, तो कहता है तेईस में कार्ड्स एसिड का फॉर्मूला बताइए। तो कार्ड्स एंड एसिड का फॉर्मूला आपका होता है H two S O four, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर चौबीस कहता है मार्शल एसिड का फॉर्मूला बताएं। तो मार्शल एसिड का फॉर्मूला होता है H two S two O eight. चलिए आते हैं दोस्तों क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव की तरफ, कहता है H C H C L O, H C L O two, H C L O three एवं H C L O four के अम्लीय शक्ति के बढ़ाने बढ़ते क्रम बताएं। और ये बच्चों आपका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक होता है, तो इसको भूल से भी ऐसे मिस ना करें। तो कहता है आप देख सकते हो पहले एच सी एल ओ, फिर H C L O two, फिर H C L O three, H C L O four, सबसे छोटा से बड़ा तक में। क्वेश्चन नंबर दोस्तों आते छब्बीस के तरफ, डी ब्लॉक एलिमेंट्स को क्या जाता है, तो क्या कहा जाता है? तो डी ब्लॉक एलिमेंट्स को ट्रांजिशन मेटल्स कहा जाता है। आते हैं सत्ताईस की तरफ, एक ब्लॉक एफ ब्लॉक एलिमेंट्स को क्या कहा जाता है? तो इनर ट्रांजिशन मेटल्स इन्हें कहा जाता है, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों अट्ठाईस कहता है शून्य प्र, प्रतिक्रिया कोटि के गति स्थिरांक की मात्रक बताएं। तो दोस्तों ये होता है मोल लीटर और टाइम का इनवर्स। नेक्स्ट ट्वेंटी नाइन कहता है ग्रीन वाइट्रल का सूत्र बताइए। ग्रीन वाइट्रल का सूत्र, तो दोस्तों ग्रीन वाइट्रल का सूत्र F E S O four और सेवन एच टू ओ, ठीक है। नेक्स्ट थर्टी की तरफ आ जाइए, ब्रास में वर्तमान धातु का नाम बताएं। ब्रास में जिंक और कॉपर ही यूज होता है, तो इसका जिंक और कॉपर लिखेंगे आप लोग। नेक्स्ट है बच्चों थर्टी वन कहता है विटामिन बी ट्वेल्व में कौन सा धातु वर्तमान होती है? तो कोबाल्ट आपको विटामिन बी ट्वेल्व में मिलने वाला है। और दोस्तों ये पी डी एफ आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप चाहो तो कमेंट करके कहीं से भी ले सकते हो, चाहे इंस्टाग्राम, व्हाट्सअप, फेसबुक कहीं से भी ले सकते हो। और हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो करना ना भूलें, Educational Bugs जो आपका यूट्यूब का नेम है वही आपका चैनल नेम है। कहता है बच्चों थर्टी टू नंबर सेमीकंडक्टर का उदाहरण दीजिए। तो सेमीकंडक्टर का उदाहरण होता है silicon and germanium, one of the most important example में से एक होता है, इसको याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी थ्री कहता है बच्चों त्रिज्या अनुपात से क्या समझते हैं? तो त्रिज्या अनुपात से आप क्या समझते हैं? तो त्रिज्या अनुपात होता है आयनिक क्रिस्टल कटायन तथा अनायन के रेडियस के अनुसार को रेडी रेडि रेडियस रेशियो कहा जाता है, जिसमें कि हम लोग रेडियस रेशियो को ही त्रिज्या अनुपात कहते हैं। कटायन का रेशियो बटे अनायन का रेशियो। आते हैं बच्चों थर्टी फोर की तरफ, एन टाइप एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर का उदाहरण दीजिए। तो आपका silicon and germanium, phosphorus and arsenic आपका मिश्रित करने से एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर एन टाइप बनता है, जो कि सेमी एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर कहलाता है। अगर आप सिलिकॉन और जर्मेनियम को मेरे बच्चों सिलिकॉन और जर्मेनियम को फास्फोरस और आर्सेनिक के साथ मिक्स कर दोगे तो आपका एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर बन जाएगा। आ जाओ थर्टी फोर की तरफ, पी टाइप एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर का उदाहरण, तो इसको इसको आप ऐसे सिलिकॉन जर्मेनियम को बोरोन और एल्यूमिनियम के साथ मिक्स करोगे तो आपको ये मिल जाएगा। नेक्स्ट है थर्टी फाइव कहता है एथाइल अल्कोहल को आयोडीन तथा एन ओ एच के साथ गर्म करने पर क्या प्राप्त होता है? तो आयोडोफॉर्म आप लोग का मिलता है। इथाइल अल्कोहल को अगर आप लोग ऐसे गर्म करोगे आयोडीन के साथ तो आपको आयोडोफॉर्म मिलने वाला है मेरे बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी फाइव की तरफ बढ़ते हैं। Primary alcohol and functional group क्या होती है? तो C H two O H, और ये M V V I question है मेरे दोस्तों, इसको जरूर ऐसे रट्टा मारेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी सिक्स कहता है लुकास रिएजेंट क्या होता है? ये आपका एम वी वी आई है मेरे बच्चों, इसको जरूर से याद करेंगे। लुकास रिएजेंट टेस्ट होता है अनार्ध Z N C L two तथा एच सी एल के मिश्रण को लुकास रिएजेंट कहा जाता है, ठीक है, तो इसको याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं हम लोग, कहता है थर्टी सेवन टॉलेंस रिएजेंट क्या होता है? तो टॉलेंस रिएजेंट भी आपका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है। तो अमोनिकोनल A G N O three घोल को टॉलेंस रिएजेंट कहा जाता है। इसका सूत्रक A G N H three two O H होता है, याद रखेंगे इसको। क्वेश्चन थर्टी एट की तरफ बढ़ते हैं मेरे दोस्तों। तो कैसा कैल्शियम एसीटेट का ड्राई डिस्टिलेशन करने पर क्या प्राप्त होता है? तो कैल्शियम एसीटेट का अगर आप ड्राई ड्राई डिस्टिलेशन करोगे तो आपको एसीटोन मिलेगा, ये उसका सूत्रक भी है। थर्टी एट के तरफ देखो मेरे बच्चों, कहता है कैल्शियम फॉर्मेट का ड्राई डिस्टिलेशन करने पर क्या मिलता है? तो ड्राई डिस्टिलेशन अगर आप कैल्शियम फॉर्मेट का करोगे तो आपको मिलेगा formaldehyde H C H O. Next question thirty nine की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। कहता है कैल्शियम एसीटेट एवं कैल्शियम फॉर्मेट के मिश्रण को ड्राई डिस्टिलेशन करने पर क्या होता है? तो ये आपको एसिटल्डिहाइड दे देगा मेरे दोस्तों। और लास्ट क्वेश्चन आज की वीडियो का, और सॉरी इसी का थर्टी नाइन का बी है, एंटीबायोटिक का उदाहरण दे। तो टेरामाइसिन आपका एक एंटीबायोटिक है, आप कोई भी एंटीबायोटिक दे सकते हो। लास्ट क्वेश्चन है फोर्टी नंबर आज के इस वीडियो का, किस विटामिन की कमी से रिकेट की बीमारी होती है? और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार पूछा जाता है। रिकेट की बीमारी होती है आपका विटामिन डी के कमी से मेरे दोस्तों, याद रखेंगे। फोर्टी का ये ए था, इसी का बी देख लीजिए एक बार कि एंटीबायोटिक्स का उदाहरण दे। तो एंटीबायोटिक्स का उदाहरण आप लोग ऐसे कमेंट करके जरूर देना। वैसे एक बार देख लो एंटीबायोटिक्स का उदाहरण आप लोग का पैरासीटामोल, आप इसको लिख देना। तो यही था मेरे, ये सारे क्वेश्चन आपने देख चुके थे। सीधा आते हैं अपने इकतालीस क्वेश्चन की तरफ। तो कहता है, ध्यान से देखिएगा मेरे प्यारे बच्चों, इकतालीस क्वेश्चन आपके सामने है। कहता है इकतालीस क्वेश्चन कहता है टेफ्लॉन का मोनोमर बताइए, और ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मेरे दोस्तों। तो टेफ्लॉन का मोनोमर होता है टेट्राफ्लोरोइथेन, टेट्रा टेट्राफ्लोरोइथेन। चलिए बच्चों आते हैं बयालीस के ए के तरफ। तो कहता है कि टेरिलीन को क्या कहा जाता है? टेरिलीन को क्या कहा जाता है मेरे प्यारे बच्चों? टेरिलीन को क्या कहा जाता है? तो टेरिलीन को पॉलिस्टर कहा जाता है। आइए आते हैं बयालीस के बी के तरफ। कहता है थर्मोसेटिंग प्लास्टिक का उदाहरण दीजिए, और ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है। थर्मोसेटिंग प्लास्टिक बेकेलाइट को कहा जाता है। नेक्स्ट आ जाइए प्यारे बच्चों तैंतालीस का ए के तरफ, नेचुरल रबर का मोनोमर क्या है? ये आपके ऑब्जेक्टिव में भी काम आएगा, आपके सब्जेक्टिव में भी काम आएगा। नेचुरल रबर का मोनोमर मेरे प्यारे बच्चों होता है आइसोप्रीन।
नेक्स्ट आ जाइए फोर्टी थ्री का बी के तरफ, कृत्रिम रबर मोनोमर क्या है? तो ये आपका निप्रीन को कहते हैं, इसको याद रखेंगे, निप्रीन को कहते हैं। आ जाइए बच्चों अगले क्वेश्चन की तरफ, कहता है फोर्टी फोर का ये क्लोरोक्विन क्या होता है? तो क्लोरोक्विन एंटी मलेरियल होता है। नेक्स्ट आ जाइए इसी के बी के तरफ, मॉर्फिन क्या होता है? तो मॉर्फिन आपका एनाल्जेसिक होता है। नेक्स्ट आ जाइए बच्चों फोर्टी फाइव के तरफ, तो फिनोल का उपयोग किस रूप में होता है? तो फिनोल का उपयोग एंटीसेप्टिक के रूप में हम लोग करते हैं मेरे प्यारे बच्चों। इसी का बी को देखोगे तो डेटॉल क्या है? तो डेटॉल आपका एक एंटीसेप्टिक है। और ये सारे क्वेश्चन आपके ऑब्जेक्टिव्स में भी पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे प्यारे बच्चों, प्राइमरी अल्कोहल को ऑक्सीडाइजेशन करने पर क्या प्राप्त होता है? तो प्राइमरी अल्कोहल को ऑक्सीडाइजेशन करने पर अल्डिहाइड तथा कार अल्डिहाइड तथा कार्बोहाइ अल्डिहाइड तथा कार्बोक्सिलिक एसिड मिलता है। नेक्स्ट आ जाओ फोर्टी सिक्स का बी की तरफ, सेकेंडरी अल्कोहल का ऑक्सीडेशन करने पर क्या मिलता है? तो सेकेंडरी अल्कोहल को अगर आप ऑक्सीडेशन कराओगे प्यारे बच्चों तो आपको कीटोन कंपाउंड मिलेगा। नेक्स्ट आ जाओ प्यारे बच्चों फोर्टी सेवन का ए की तरफ, कहता है सल्फाइड ओर्स का साम सामुद्र किस विधि द्वारा किया जाता है? तो कहते हैं इसको फोर्थ फ्लोटेशन प्रोसेस। इसी का बी आई ए, तो शुष्क बर्फ यानी कि ड्राई आइस किसे कहा जाता है? तो प्यारे बच्चों ड्राई आइस आपको सॉलिड सी ओ टू ठोस सी ओ टू को कहते हैं। नेक्स्ट आ जाइए फोर्टी एट की तरफ, तो आइडियल सॉल्यूशन से क्या समझते हैं? तो आइडियल सॉल्यूशन इसको आप लोग रट्टा मार के रखेंगे, ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो हर साल देता ही देता है दो नंबर के क्वेश्चन में हर साल। और अगर आइडियल और नॉन आइडियल दोनों दिया तो हर साल दोनों का डिफरेंस चार नंबर के क्वेश्चन में देता है मेरे प्यारे बच्चों, तो उसको याद रखेंगे। चलिए, तो आइडियल सॉल्यूशन कहता है वैसा सॉल्यूशन जिसको कि आदर्श घोल से समझते हैं। कैसा सॉल्यूशन? तो वैसा सॉल्यूशन जो कि रॉल्स लॉ का पालन करती है तथा एंथैल्पी चार्ज और वॉल्यूम चार्ज शून्य के बराबर होता है, तो उसे आइडियल सॉल्यूशन कहा जाता है। One of the important question है मेरे बच्चों। आइडियल सॉल्यूशन से क्या समझते हैं जो कि आप यहाँ देख चुके हैं, उसका यहाँ पर आप ये सॉल्यूशन ये जरूर आप लिखेंगे, इंथैल्पी सारा कुछ ये जरूर लिखेंगे, टेम्परेचर का, मिक्सिंग का, सब कुछ। और इसी की तरह से फिर आपका नॉन आइडियल है, तो नॉन आइडियल बता चुके हैं वैसा सॉल्यूशन जो कि रॉल्स लॉ को फॉलो नहीं करता है और इंथैल्पी चार्ज और वॉल्यूम चार्ज होती है तो उसे नॉन आइडियल सॉल्यूशन कहते हैं। और उसी का उल्टा आपको आइडियल सॉल्यूशन होता है। तो इसका भी यहाँ पर प्यारे बच्चों आते हैं फिफ्टी के तरफ, तो ये जो क्वेश्चन है ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फोर्टी एट से सिक्सटी ये सारे के क्वेश्चन दस में से आपके नौ बार पूछे जाने वाले सारे क्वेश्चन है, इसको याद रखेंगे। तो एजोट्रोपिक मिक्सचर क्या होता है, ये भी आपका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है प्यारे बच्चों। तो एजोट्रोपिक मिक्सचर ऐसे सॉल्यूशन को कहते हैं जिसका द्रव तथा वाष्प प्रवस्था में वाष्प अवस्था में संगठन समान तथा क्वनांतक नियम नियत होती है उसे एजोट्रॉप्स या एजोट्रॉपिक मिक्सचर कहा जाता है, इसको याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है इक्यावन की तरफ, वाइंट हॉफ फैक्टर क्या होता है? तो वाइंट हॉफ फैक्टर भी आपका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है प्यारे बच्चों। घोल के ऑब्जर्व कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज तथा नॉर्मल कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज को अनुपात को वाइंट हॉफ फैक्टर कहा जाता है, सूचित किया जाता है। कोई दिक्कत? चलिए आगे है यही वाइंट ऑफ फैक्टर का यहाँ पर जो सूचित कैसे करते हैं, तो observe colligative property by normal colligative property. बावन की तरफ आते हैं, उसका ए ऋण आवेशित सॉल्यूशन का उदाहरण दीजिए, तो A S two S three. Next question इसी का है बी, एक ठो एक ऐसे ठोस का उदाहरण दे जिसमें स्कॉटकी एवं फ्रैंकले दोनों दोष पाया जाता है, तो ए जी बी आर एकमात्र ऐसा है जिसमें कि आपको स्कॉटकी डिफेक्ट साथ साथ फ्रैंकले डिफेक्ट भी मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं मेरे प्यारे बच्चों, रस्ट यानी कि जंग का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो दोस्तों रस्क का F E two O three into X H two O रासायनिक सूत्र इसका होता है। इसी का बी की तरफ आते हैं, जब सेल रिएक्शन समास सामान्य अवस्था में होती है तो सेल का ई एम एफ बताइए। तो सेल का जो ई एम एफ होता है वो शून्य हो जाता है, अगर वो सामान्य मतलब समा सामान्य अवस्था में हो, न्यूट्रल हो, तो आपका शून्य हो जाएगा, इसको याद रखेंगे। नेक्स्ट चौवन कहता है स्पॉन्टेनियस प्रोसेस के लिए डेल्टा जी का मान क्या होता है? स्पॉन्टेनियस प्रोसेस के लिए डेल्टा जी का मान जो होता है ऋणात्मक होता है मेरे प्यारे बच्चों, इसको याद रखेंगे। काफ़ी बेहतरीन क्वेश्चंस है, मैं आपको बता रहा हूँ, काफ़ी बेहतरीन क्वेश्चंस है। निम्न यौगिक आई यू पी ए सी name लिखे, सभी का आई यू पी ए सी name लिखे, तो देखो C A N H three four C L two का तो tetraamine cobalt chloride, K F E three C N six का पोटेशियम हेक्सा जिन्नो फेराइड, तो सभी का यहाँ पर आपका सूत्रक का नाम लिखा हुआ, आप इसको याद कर लेना, ये पी डी एफ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा। छप्पन कहता है मेरे प्यारे बच्चों, निम्नलिखित का सारांचन सूत्र लिखें, निम्नलिखित का सारांचन सूत्र, तो four four dimethyl two pentanol है, तो आप इसको अगर लिखोगे तो यहाँ पर देख सकते हो four four dimethyl two pentanol का यहाँ पर आपका बना हुआ है, इसको आप देख लेना दोनों को। क्वेश्चन सत्तावन कहता है निम्नलिखित का सारांश संरचना लिखें, फिर से यहाँ पर है टू क्लोरो थ्री मिथाइल का, तो टू क्लोरो थ्री मिथाइल आपका यहाँ पर ये बना हुआ है, आप इसको ऐसे याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी सेवन का जो हो चुका। अट्ठावन कहता है निम्न का संरचना लिखें, one bromo four sec butyl two methyl benzene, तो यहाँ पर ये आपका इसका भी आप देख सकते हो। तो मेरे प्यारे बच्चों आखिरी क्वेश्चन है, निम्नलिखित कार्बनिक यौगिक का आई यू पी ए सी name लिखे, तो ये आपका टू थ्री ये two three dibromo pent two ene है। नेक्स्ट सिक्सटी क्वेश्चन, टिंडल प्रभाव की व्याख्या करें, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है, टिंडल इफेक्ट क्या होता है।
तो कोलाइडल घोल में उपस्थित कोलाइडल कणों द्वारा प्रकाश का स्कैटरिंग किया जाता है, तो इस घटना को टिंडल प्रभावित किया जाता है, कहा जाता है। तो मेरे प्यारे बच्चों ये थे हमारे टोटल साठ क्वेश्चन जो कि हमने कवर अप किए हैं part one, part two, part three में मिला करके टोटल साठ क्वेश्चन कवर अप हो गए हैं। और यकीन करो सारे के सारे क्वेश्चन अगर आप पढ़ोगे, आप कहीं का भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर उठाकर देख लो, जितने साल के उठाकर देखना देख लो, सारे क्वेश्चन आपको मिलने वाले हैं मेरे प्यारे बच्चों। I hope so कि वीडियो को पूरा समझ गए होंगे। जो तीनों अगर तीन पार्ट में वीडियो नहीं
तो हमारे प्यारे दोस्तों, आपका जो क्लासेस है Biology और Chemistry का वो तो अब कंप्लीट हो चुका। ओवरऑल आपने पचास मिनट ऐसे क्लास कर लिया होगा। अब दोस्तों हम लोग आखिरी पड़ाव पर Chemistry सॉरी फिजिक्स की तरफ बढ़ने वाले हैं। फिजिक्स के भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को इसे डिस्कस कर लेते हैं। और बैकग्राउंड नॉइज़ के लिए दोस्तों तहे दिल से माफ़ी चाहेंगे, खुले में ऐसे वीडियो शूट कर रहे हैं, अच्छा माइक भी नहीं है तो इसके लिए बहुत ज़्यादा दिक्कत होता है, तो बैकग्राउंड में नॉइज़ आपको आ रहा होगा, सनसनाहट की आवाज़ वगैरह, तो उसको आप इग्नोर करेंगे, सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन को आप देखेंगे। तो चलिए करते हैं हम लोग फिजिक्स के पहले क्वेश्चन से स्टार्ट। पहले क्वेश्चन को देखते हैं फिजिक्स के, और इसका पीडीएफ आप आराम से इसको भी ले सकते हैं। तो चलिए करते हैं शुरू, वीडियो को पूरा देख लीजिएगा, यहाँ तक आ चुके हो तो फिजिक्स को भी देख लीजिए। चलिए आते हैं फिजिक्स के पहले क्वेश्चन की तरफ जो कि आपके स्क्रीन पर है। पूरा
क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। तो कहता है मेरे प्यारे दोस्तों, नीचे में एक हमारा पिक्चर दिया हुआ है, ये पिक्चर दिया हुआ है मेरे प्यारे दोस्तों। तो कहता है चित्र में किसी विद्युत क्षेत्र में समविभवीय तल दिखलाया गया है, ठीक है, यानी कि V one greater than V two है। तब विद्युत क्षेत्र में विद्युत बल रेखाओं के वितरण को दिखलाएं तथा इनकी दिशा को दर्शाएं। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता किस क्षेत्र में अधिक निर्धारित है। मेरे प्यारे दोस्तों इस बात को याद रखना, ये आपका एक V V I question बनता है। ये जो आपका क्वेश्चन है ये आपका एक V V I question में से एक क्वेश्चन बनता है, इसको याद रखेंगे, ठीक है। तो बेहतरीन क्वेश्चन होता है ये, तो इसको भूलेंगे नहीं। पहला जो क्वेश्चन है हमेशा फिजिक्स के क्वेश्चन में ये इंक्लूडेड होता है और काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है। तो चलिए इसका आंसर देख लेते हैं मेरे प्यारे दोस्तों। हमारा ये जो फिगर बना हुआ है देख सकते हो, इलेक्ट्रिक फील्ड का सब कुछ बना हुआ है। देखिए हम लोग जानते हैं कि विद्युत बल रेखाएं समविभवी तल के लंबवत होते हैं, हम लोग ये जानते हैं लंबवत होते हैं। जो हमारा विद्युत बल रेखा होता है, जो विद्युत बल रेखा होता है वो समविभवी तल के क्या होता है, लंबवत होते हैं, ठीक है, ये हम लोग को पता है। चित्र में इस बल रेखाओं के बिंदीदार रेखाओं से दिखलाया गया, आप देख सकते हो यहाँ पर इसमें जो चित्र में दिखाया गया है बिंदीदार रेखाओं से, देखिए लंबबल में ये बिंदीदार रेखाओं से इसको दिखा दिया गया है, ठीक है। चलिए आगे कहता है इन की दिशा उच्च विभव से निम्न विभव की ओर होती है, और इनकी दिशा कहाँ होती है, तो उच्च विभव से निम्न विभव की ओर होती है। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता बाईं ओर यानी जिधर संभवी तल होता अधिक होता है उधर ही आपका होगा, तो अधिक संघ संघनित अधिक होगी, तो इसको याद रखेंगे। चलिए आते हैं मेरे प्यारे बच्चों दूसरे क्वेश्चन की तरफ। कहता है विभव विभव मापी की सुग्राहिता से आप क्या समझते हैं? विभव मापी की सुग्राहिता से आप क्या समझते हैं? मैं जानता हूँ आप लोगों से बहुत से बच्चे ऐसे बोलेंगे सर आपको ऐसे हिंदी में उतना दिक्कत क्यों है, आपको हिंदी पढ़ना नहीं आता और आप क्वेश्चन बता रहे हैं। तो हाँ मेरे प्यारे बच्चों, हिंदी में क्वेश्चन जो है मुझे पढ़ने में बहुत ज़्यादा कठिन होता है, क्योंकि मैंने शुरू से ही ऐसे सी बी एस ई से मैंने पढ़ाई की है और हिंदी उतना बेहतरीन है नहीं, इसके लिए कहीं ज़्यादा दिक्कत होता है। लेकिन आप लोग का डिमांड होता है कि जो क्वेश्चन लाइए सर उसको ऐसे हिंदी में ही दीजिए, तो इसके लिए मैं भी प्रैक्टिस कर रहा हूँ, प्रैक्टिस के तहत मैं भी सीख जाऊँगा। पर बहरहाल क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट में से एक है, तो इसको ध्यान में रखेंगे। चलिए, कहता है विभव मापी की सुग्राहिता से आप क्या समझते हैं? विभव मापी की सुग्राहिता से आप क्या समझते हैं तथा इसकी सुग्राहिता आप कैसे बढ़ा सकते हैं? क्वेश्चन यही कह रहा है। तो देखिए, विभव मापी की सुग्राहिता का अर्थ होता है इस उपकरण से कम से कम कितना विभवता विभवांतर की माप की जा सकती है। विभव मापी की सुग्राहिता विभव प्रवणता पोटेंशियल ग्रेडियंट का मान घटाकर बढ़ाई जा सकती है। इसे प्राप्त करने के लिए हम लोग को ये तीन दो बातों को ध्यान में रखना होगा। पहला, विभव मापी तार की लंबाई बढ़ाई जा सकती है। दूसरा, नियत नियत लंबाई वाले विभव मापी के धारा का मान बढ़ाकर भी इसकी सुग्राहिता बढ़ाई जा सकती है। और ये सारे के सारे M V V I question में से एक होते हैं मेरे प्यारे बच्चों, इसको भूलेंगे नहीं। चलिए आते हैं तीसरे प्रश्न की तरफ। तो कहता है धातु के एक गोले ए त्रिज्या को भी विभव तक आवेशित किया जाता है। ठीक है, इस गोले ए को एक गोलीय खोल बी में डाल दिया जा रहा है, भीतर रखकर एक द्वारा जोड़ दिया गया। ठीक है, एक तार जोड़ दिया गया, एक तार जोड़ दिया गया जाए तो गोला बी का विभव क्या होगा? तो बताइए कि गोला बी का विभव क्या होगा। तो हम लोग को पता है V equals to Q four pi epsilon naught, और उसके बाद जो आंसर है उसको निकालेंगे। तो अगर गोला ए है तो उस पर चार्ज क्यू आवेश दिया जाए तो इसका विभव क्या होगा, V equals to Q by four pi epsilon naught A. तो सिंस क्यू इक्वल्स टू, आप इसको क्यू को यहाँ छोड़ दीजिए, बाकी को उधर लेके चले तो फोर पाई एप्सिलॉन not जो कि यहाँ पर ए और इंटू बी। ठीक है, जब गोला ए को गोले बी के भीतर रखा जाए जाता है तो इन्हें ता, और इन्हें तार से जोड़ दिया जाता है तो कुल आवेश गोला बी के ब्रह्म पृष्ठ पर चला जाता है, पूरा का पूरा ये जो गोला का सरफेस होता है इस पे चला जाएगा। ठीक है, अतः बी का विभव, तो बी का विभव अगर हम लोग निकालेंगे तो V B equals to four pi Q epsilon naught four pi epsilon naught B equals to, इसको सॉल्व करोगे तो ये आपको दिख जाएगा आखिर में यदि गोला ए का विभव पहले के विभव भी से कम हो जाएगा। ठीक है, इसको याद रखेंगे अतः में। चलिए तो आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। कुला कुलम्ब के नियमों की सीमा बताएं, कुलम्ब के नियमों की सीमा बताएं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है मेरे बच्चों। कहता है विद्युत अस्थैनिक में कूलम्ब के नियमों के कुछ खास है, तो क्या क्या है सीमा? तो देखिए, पहला, यह नियम बिंदु आवेशों के लिए लागू होता है। कूलम्ब का पहला नियम कि बिंदु आवेश के लिए सिर्फ और सिर्फ लागू है। दूसरा, यह नियम सिर्फ स्थिर आवेशों के लिए लागू होता है। तीसरा, यह नियम नाभिकीय कणों के लिए नाभिकीय में स्थायित्व की व्याख्या नहीं कर पाता है। चौथा, कूलम्ब नियम ten minus four ten to the power minus fourteen metre per second से तथा कम तथा कुछ किलोमीटर से अधिक दूरियों के लिए मान्य नहीं होता है। तो ये आपका क्या हो जाता है आपके कूलम्ब नियम के सीमा। चलिए आते हैं मेरे प्यारे बच्चों पांच क्वेश्चन की तरफ। तो कहता है किसी माध्यम के पराधत्वता से आप क्या समझते हैं, इसके मात्रक एवं बीमा को लिखें। तो माध्यम के पराधत्वता यह किसी अचालकता अचालक माध्यम की विद्युत अभिलक्षण होता है कि वह किस हदक विद्युत गुण को संचारित कर सकता है। इसे प्रायः से सूचित किया जाता है। इसका एस आई मात्रक coulomb centimetre per square newton metre square होता है तथा इसका जो डेंसिटी होता है वो M minus one L minus three T four और ए स्क्वायर होता है। दोनों चीज़ याद रखेंगे। सिक्स क्वेश्चन की तरफ आते हैं मेरे प्यारे बच्चों। तो कहता है समान परिमाण के दो बिंदु आवेश जब नज़दीक रखे जाते हैं, समान परिमाण के दो बिंदु आवेश नज़दीक रखे जाते हैं, और ये जो क्वेश्चन है ये V V I question में से एक है मेरे प्यारे बच्चों, इसको याद रखना है। तो उनके लिए विद्युत बल रेखाओं को खींच कर दिखाएं। तो उनके लिए विद्युत बल रेखाओं का ये खींचा हुआ है, देख सकते हो, तीनों के तीनों फिगर आपको याद रखने हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है और ये बार बार क्वेश्चन पूछता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ बढ़ते हैं। तो कहता है एक समान विद्युत क्षेत्र में रखे विद्युत ध्रुवीय की स्थिरता ऊर्जा के लिए व्यंजक प्राप्त करें। तो विद्युत ध्रुव की स्थिति ऊर्जा के लिए हम लोग जब निकालेंगे तो वो निकलेगा मेरे दोस्तों, ध्यान से देखना, विद्युत क्षेत्र में ध्रुवीय को घुमाने में विद्युत क्षेत्र के विरुद्ध कुछ कार्य करना पड़ता है जो उसमें स्थित ऊर्जा के रूप में संचित हो जाता है। ठीक है, तो कार्य हम लोग को पता है वर्क डन, तो वर्क डन बराबर फाइनल माइनस इनिशियल अगर आप निकालोगे U F minus U I final minus initial. ठीक है, तो प्रारंभिक जो हम लोग को शुरू होगा वो थीटा से लेकर के थीटा वन तक और थीटा थीटा टू तक जाएगा। तो जब हम लोग इसको ऐसे वर्क डन को डिफरेंशिएट करेंगे, वर्क डन को डिफरेंशिएट करेंगे तो फाइनली जो हमारा आंसर आएगा, जब डिफरेंशिएट करोगे आप देख लेना, तो फाइनली आपका आंसर आ जाएगा U minus P E cos theta that is minus P dot E. चलिए क्वेश्चन नंबर एट की तरफ आते हैं। तो कहता है मेरे प्यारे दोस्तों डाइइलेक्ट्रिक भंजन तथा डाइइलेक्ट्रिक सामर्थ्य से आप क्या समझते हैं, दोनों को दोनों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है। तो कहता है डाइइलेक्ट्रिक भंजन, डाइइलेक्ट्रिक ब्रेकडाउन, जब डाइइलेक्ट्रिक पदार्थ को विद्युत क्षेत्र में रखा जाता है तो यह ध्रुवित होने लगता है तथा ध्रुवण का आरोपित विद्युत विद्युत क्षेत्र की तीव्रता पर निर्भर करता है। अगर विद्युत क्षेत्र का मान एक सीमा से अधिक हो जाता है तो इलेक्ट्रॉन अणुपरमाणु से अलग होने लगते हैं। यह मुक्त इलेक्ट्रॉन दूसरे अणुपरमाणु से टकराकर और इलेक्ट्रॉन को मुक्त कर देते हैं। प्रमाणित परमाणुता अधिक और अधिक से इलेक्ट्रॉन चालन के रूप में उपलब्ध हो जाते हैं और यह चालक के जैसा व्यवहार करने लगता है। इस स्थिति को डाइइलेक्ट्रिक भंजन कहा जाता है, ब्रेकडाउन कहा जाता है, तो उसको याद रखेंगे। नेक्स्ट है आपका डाइइलेक्ट्रिक सार्थक, डाइइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ। कहता है डाइइलेक्ट्रिक
पर आरोपित विद्युत क्षेत्र का वह अधिकतम मान जिस पर वह बिना जले यानी भंजन अवस्था में बिना पहुंचे रह सकता है, डाइइलेक्ट्रिक सामर्थ्य कहलाता है। इसके बाद विद्युत विसर्जन स्पार्क होने लगता है। शुष्क हवा के लिए सामान्य दाब पर डाइइलेक्ट्रिक सार्थक लगभग थ्री इंटू टेन का power six volt metre inverse होता है, तो इसको याद रखेंगे प्यारे बच्चों। क्वेश्चन नंबर एट काफ़ी इंपॉर्टेंट में से एक था। नाइन नंबर भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, परावैद्युत सामर्थ्य एवं अपेक्षित परावैद्युतांक को परिभाषित करें। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है जिसका कि डिफिनेशन मैंने यहाँ लिख रखा है, दोनों के दोनों आप इसको जरूर पढ़ लेंगे। क्वेश्चन लास्ट आते हैं टेन की तरफ, कहता है चोक कुंडलीय क्या है। चोक कुंडलीय क्या है, ये एक मिस प्रिंट हो गया मेरे प्यारे बच्चों, इसके लिए माफ़ करना, ये पार्ट सिक्स का इसमें मैच हो गया। खैर ये क्वेश्चन आपका जो चोट कुं, चोक कुंडली है, दस नंबर क्वेश्चन इसको ख़त्म कर लेते हैं। तो कहता है यह एक उच्च प्रेरकत्व की एक कुंडली होती है जो नर्म लोहे के क्रोड के ऊपर विद्युत रोधी रूप में लिपटी रहती है। यह प्रत्यावर्ती परिपथ में बिना विद्युत ऊर्जा क्षय के विभवांतर का मान बढ़ा होता है, अतः इसका उपयोग विभवांतर बढ़ाने के लिए एसी प्रतिरोध की अपेक्षा अधिक कारगर होता है। इस कुंडली की प्रतिविभा, जो कि कुंडली की प्रतिरोध होता है, Z equals to under root R square omega square L square होती है। उच्च आवृत्ति के स्रोत रहने पर एल का मान कम रहने पर भी डब्ल्यू एल का अधिक होता है, अतः इस स्थिति में लौह क्रोड के स्थान पर वायु क्रोड का भी उपयोग किया जा सकता है। तो मेरे प्यारे बच्चों
देखिएगा ध्यान से, ट्रांसफार्मर के क्रोड पदार्थ क्यों बनाए जाते हैं, आपको ये इसका आंसर देना है। और ये दो नंबर के क्वेश्चन में सारे के सारे दो नंबर के क्वेश्चन में पूछे जाते हैं। फिजिक्स का मैं बता दूं, ट्रांसफार्मर के क्रोड पदार्थ परतदार क्रोड परतदार क्यों बनाए जाते हैं, ट्रांसफार्मर के क्रोड परतदार क्यों बनाए जाते हैं, क्यों बनाए जाते हैं, इसका आंसर आपको देना है इलेवन का। तो चलिए कहता है क्या आंसर देखिएगा, ट्रांसफार्मर के कुंडली से जब, देखिए कह रहा है क्या से, ध्यान से सुनिएगा, जब कह रहा है कि ट्रांसफार्मर के कुंडली से जब प्रत्यावर्ती धारा प्रवाहित होता है, जो ट्रांसफार्मर का कुंडली होता है उससे जो प्रत्यावर्ती धारा जो है सब प्रवाहित होता है, निकलता है, तो फ्लक्स में परिवर्तन के कारण लौह क्रोड में भंवर धारा उत्पन्न होती है। ठीक है, इस बात को याद रखेंगे, लौह जो लौह जो क्रोड होता है उसमें भंवर धारा ऐसे बनने लगता है, जिसके तहत विद्युत ऊर्जा हास लौह क्रोड में गर्म करने में हो जाती है, जिसे लौह क्षय भी कहा जाता है। ठीक है, लौह क्षय के कारण इस हानि को रोकने के लिए, और इसी जो लौह क्षय जो बनता है इसी हानि को रोकने के लिए लौह क्रोड को विद्युत विद्युत रोधी परतदार पट्टियों के रूप में बना देते हैं। ठीक है, पर भंवर धारा नहीं बन पाती और विद्युत ऊर्जा का ह्रास कम हो जाता है। ठीक है, इसीलिए हम लोग ऐसे क्या बनाते हैं, ट्रांसफार्मर का क्रोड परतदार बनाते हैं, ताकि ऐसे हमारा क्या हो सके, भंवर धारा ऐसे नहीं बन पाए और जो विद्युत धारा है वो ह्रास कम हो जाए। ठीक है,
कोई दिक्कत? चलिए आते हैं नेक्स्ट जो ट्वेल्व क्वेश्चन है, कहता है लेंज के नियम। लेंजेज लॉ बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक होता है मेरे प्यारे दोस्तों। लेंजेज लॉ आपका बहुत क्वेश्चन होता है इंपॉर्टेंट में से। तो लेंज के नियम बताइए, तो लेंज के आपको नियम पूछ रहा है तो कहता है, ध्यान से देखिएगा, लेंज के नियम आपके स्क्रीन पर। विद्युत चुंबकीय प्रेरणा में प्रेरित विलंब बल या धारा की दिशा लेंज नियम से प्राप्त होती है, ठीक है। इस नियम के अनुसार विद्युत चुंबकीय प्रेरणा के कारण सभी स्थितियों में परिपथ में प्रेरित धारा या विलंब बल की दिशा इस प्रकार की होती है कि वह अपने उत्पन्नकर्ता का विरोध करता है, जिसके कारण वो उत्पन्न होती है। इस बात को याद रखेंगे। चलिए, तो उदाहरण के लिए जब आप यहाँ पर आप इस फिगर को देख सकते हो लेंज लॉ के लिए, जब आप उदाहरण के लिए किसी कुंडली के नज़दीक बाध्य चुंबक एन को एन पोल को लाओगे, ठीक है, तो कुंडली में प्रेरित धारा जो कि दिशा किसी भी प्रकार की होगी, ठीक है, वो सतह एन ध्रुव की तरह उत्पत्ति हो उत्पत्ति हो तो आते हुए चुंबक एन ध्रुव का विरोध होता है, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। और जब जब विरोध होगा विरोध होगा तो कुंडली से संबंध फ्लक्स में वृद्धि होने पर प्रेरित धारा की दिशा ऐसी होती है कि इसके कारण फ्लक्स में कमी हो जाएगा। तो लेंजेज लॉ। चलिए आगे कहता है लास्ट, लेंज का नियम ऊर्जा संरक्षण नियम के अनुरूप होता है तथा इससे प्रेरणा के में विद्युत स्रोत की जानकारी भी मिलती है। लेंज का जो लेंज का जो नियम है ऊर्जा संरक्षण नियम के अनुरूप होता है तथा इससे प्रेरणा में विद्युत स्रोत की जानकारी भी मिलती है। कोई दिक्कत? चलिए आगे कहता है आवेश का रैखिक घनत्व से क्या समझते हैं, इसका मात्रक लिखें। आवेश का रैखिक घनत्व से क्या समझते हैं और इसका मात्रक क्या होता है? तो मेरे दोस्त लोग, इसका आवेश का रैखिक घनत्व क्या होता है, तो कहता है किसी चालक के प्रति, ध्यान से देखिएगा, किसी चालक के प्रति एकांक लंबाई के आवेश के परिमाप को आवेश का रैखिक द्वारा व्यक्त किया जाता है। को, कोई दिक्कत? रैखिक द्वारा व्यक्त व्यक्त किया जाता है। किसी चालक के प्रति एकांक लंबाई के आवेश के परिमाप को आवेश का रैखिक द्वारा व्यक्त किया जाता है। कोई दिक्कत? अब ये इसका जो फॉर्मूला है वो आवेश बटा लंब, ठीक है, lambda equals to Q by L, इसका मात्रक कूलम मीटर इनवर्स होता है। चलिए आते क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की तरफ। आवेश का पृष्ठ तलीय घनत्व से क्या समझते हैं? आवेश का पृष्ठ तलीय घनत्व से क्या समझते हैं? तो कहता है आंसर, किसी चालक के प्रति एकांक क्षेत्रफल के आवेश के परिमाप को आवेश का तलीय घनत्व कहा जाता है। इसे सिग्मा द्वारा व्यक्त किया जाता है। कोई दिक्कत? षष्ठ घनत्व, पृष्ठ घनत्व, आवेश बटा क्षेत्रफल निकाल सकते हैं आप इससे। चलिए आवेश बटा जो हमारा आवेश बटा आवेश बटा क्षेत्रफल आया पृष्ठ बटा घनत्व का, तो सिग्मा बराबर क्यू बाई ए और इसका मात्रक कूलम मीटर इनवर्स का स्क्वायर। कोई दिक्कत? आते क्वेश्चन फिफ्टी की तरफ, फिफ्टीन की तरफ। तो कहता है विद्युत फ्लक्स क्या है? विद्युत फ्लक्स क्या है मेरे प्यारे दोस्तों? कह रहा है विद्युत फ्लक्स क्या है, किसी क्षेत्र के क्षेत्रफल सदिश एवं तीव्रता के अदिश गुणनफल को विद्युत फ्लक्स कहा जाता है। इसे फाई द्वारा सूचित किया जाता है। इसे किसके द्वारा सूचित किया जाता है? तो फाई के द्वारा। तो फाई बराबर फाई बराबर E D S cos theta, जहां पर हमारा ई की तीव्रता, ई होता है जो कि तीव्रता होता है, डी एस हमारा क्षेत्रफल जो इसका मात्रक है, और बी हमारा मीटर होता है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर आते हैं सिक्सटीन की तरफ। मेरे प्यारे दोस्तों कहता है गतिशीलता से क्या समझते हैं? गतिशीलता से आप क्या समझते हैं? तो कहता है गतिशीलता से एकांक परिमाण के विद्युत क्षेत्र से उत्पन्न संवहन अनुगमन वेग को गतिशीलता कहा जाता है। इसे प्रायः म्यू द्वारा व्यक्त किया जाता है। ठीक है, तो गतिशीलता गतिशीलता का अनुगमन वेग बटा विद्युत क्षेत्र। ठीक है, mu equals to V D by E, V D by E. ठीक है, अगर ऑब्जेक्टिव में आया तो सिर्फ आप इतना भी लिखोगे तो आपका काम बन जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की तरफ। तो कहता है कार्बन प्रतिरोध के कलर कोड का क्या तात्पर्य है? और ये आपका एक M V V I question है, M V V I question में से एक है, सेवनटीन नंबर क्वेश्चन। ठीक है, ये आपका एक M V V I question में से एक है जिसको ऐसे याद रखेंगे। कहता है तो कार्बन प्रतिरोध के कलर कोड को कलर कोड का क्या तात्पर्य है? तो कहता क्या, ध्यान से सुनिएगा। इलेक्ट्रॉनिक के छोटे छोटे उपकरणों का प्रतिरोध व्यक्त करने के लिए रंगीन संकेतों का संकेतों का ऐसे कलर कोड का उपयोग किया जाता है। देखिए इलेक्ट्रॉनिक में जो छोटे छोटे उपकरण होते हैं ना, डिवाइस, उसमें यूज करने के लिए कलर कोडिंग का यूज किया जाता है। इस बात का आप ऐसे जानते होंगे। ठीक है, प्रतिरोध व्यक्त करने की इसी विधि को कार्बन प्रतिरोध का कलर कोड कहा जाता है। और इसी विधि को जो कार्बन जो हम लोग प्रतिरोध व्यक्त करते हैं इसी को ऐसे कार्बन प्रतिरोध का कलर कोड कहा जाता है। इसको याद रखेंगे। इसमें कुछ दस रंगों का प्रयोग होता है जिसका क्रमांक जीरो से नौ तक होता है। और इसमें जो कार्बन कलर कोडिंग होता है मेथड, इसमें दस रंग का है इस्तेमाल किया जाता है, इसमें जीरो से नौ तक होता है। इस विधि में पहली एवं पहली एवं दूसरी रंगीन पट्टिका सार्थक अंक सार्थक अंक को, तीसरी पट्टिका दाशमिका गुणांक को तथा चौथी पट्टिका सहन शक्ति को व्यक्त करता है। इस विधि में प्रयुक्त रंगों का क्रमानुसार नाम निम्न है: काला, भूरा, लाल। अब इसमें जो जो रंग का यूज होता है क्या क्या होता है? काला, भूरा, लाल, नारंगी, पीला, हरा, नीला, बैगनी, धूसर एवं सफेद। तो ये दस रंगों का ऐसे इस्तेमाल होता है कार्बन कलर कोडिंग में, इसको याद रखना। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन की तरफ। एम्पियर को परिभाषित करें। एम्पियर को डिफाइन एम्पियर आपसे कह रहा है, डिफाइन एम्पियर आपसे कह रहा है, क्या कह रहा है? Define ampere, define ampere. तो कहता है, ध्यान से सुनिएगा, दो समांतर धारावाही तारों के बीच क्रियाशील बल क्या होता है? एम्पियर। तो दो समांतर धारावाही तारों के बीच क्रियाशील बल को हम लोग एम्पियर कहते हैं। F is equals to mu naught by two pi I one into I two into L बटे आर। यदि एल वन बराबर एल टू हो जाए तो वन एम्पियर, तो आर बराबर वन एम, एल बराबर वन एम। तो सॉल्व करते हैं इसको, तो एफ बराबर हमारा जब सॉल्व करोगे तो F बराबर mu mu naught by two pi, तो फोर इंटू टेन के फोर पाई इंटू टेन के power minus seven by two pi, और जब फाइनली इसका निकालोगे तो आएगा आपका आंसर टू इंटू टेन का पावर माइनस सेवन न्यूटन। ठीक है, चलिए क्वेश्चन आते हैं नाइनटीन की तरफ। कहता है अपवाह वेग या अनुगमन वेग से क्या समझते हैं? अपवाह वेग या अनुगमन वेग से क्या समझते हैं? दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए कहता है वैद्युत क्षेत्र के प्रभाव से उत्पन्न दृष्ट प्रवाह की दिशा में आवेश औसत वेग ही उसका अपवाह वेग या अनुगमन वेग कहलाता है। कोई दिक्कत? वैद्युत क्षेत्र के प्रवाह से उत्पन्न, फिर से सुन लीजिए, वैद्युत क्षेत्र से प्रवाह से उत्पन्न दृष्ट प्रवाह की दिशा में आवेश का औसत वेग ही उसका अपवाह वेग या अनुगमन वेग कहलाता है। माना कि किसी चालक की लंबाई, एग्जाम्पल, माना कि किसी चालक की लंबाई एवं अनुप्रस्था काट का क्षेत्रफल ए है, ठीक है, ये हम जान रहे हैं कि ए है, तो चालक का आयतन ए एल, तो यदि चालक के एकांक आयतन में स्वतंत्रता इलेक्ट्रॉनों की संख्या एन हो तो पूरे चालक में स्वतंत्रता इलेक्ट्रॉनों की संख्या एन ए एल हो जाएगा। अतः चालक का आवेश Q बराबर एन ए एल। और काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से मेरे दोस्त इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भूलिएगा नहीं। आज जो फाइनली इसका सॉल्व करोगे तो भी D equals to I बराबर ए एन ई। ठीक है, चलिए लास्ट क्वेश्चन आज के टॉपिक का, आज के क्लास का ट्वेंटी क्वेश्चन कहता है प्रतिघात एवं प्रतिबाधा से क्या समझते हैं। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी बहुत बार पूछा जाता है बिहार बोर्ड के एग्जाम में। किसी कुंडली स्वप्रेरकत्व एवं संधारिता के धारित द्वारा आरोपित परिपथ में धारा के प्रवाह में आरोपित प्रभावी अवरोध की प्रतिघात कहा जाता है। याद रखेंगे प्रतिघात किसे कहा जाता है। तो फिर से, किसी कुंडली के स्वप्रेरकत्व एवं संधारित के धारिता द्वारा आरोपित परिपथ में परिपथ में धारा के प्रवाह में आरोपित प्रभावी अवरोध को प्रतिघात कहा जाता है। ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। प्रेरणा कुंडली में प्रतिघात एल डब्ल्यू होता है एवं संधारिता में वन बाई सी डब्ल्यू होता है। तो एल सी आर अगर देखा, एल सी आर सर्किट होगा तो इसका जो पर, पर, प्रत्यावर्ती धारा के प्रवाह में लगाया गया कुछ प्रभावी अवरोध को प्रतिबाधा कहा जाता है। इसे जेड द्वारा ऐसे सूचित किया जाता है। जेड बराबर R square under root R square into L minus one by C square. और ये बहुत बार आपको ये ऑब्जेक्टिव में मिलेगा, एल सी आर सर्किट का बहुत बार ऑब्जेक्टिव में आता है। अतः एक एम्पियर प्रबलता की विद्युत धारा वह स्थायी धारा है जो हवा या निर्वात में एक दूसरे से एक मीटर की दूरी पर स्थित दो लंबे सीधे एवं समांतर चालकों से प्रभावित होने पर उसके बीच टू इंटू टेन के power minus seven newton metre inverse का बल उत्पन्न कर देती है। कोई दिक्कत? चलिए, तो यही था हमारा क्वेश्चन नंबर दस। क्वेश्चन देख लिए ओवरऑल जो हमने देखा।
देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन को। ट्वेंटी वन जो आपके स्क्रीन पर है वो क्या कहता है, ध्यान से देखिएगा। ट्वेंटी वन कहता है अश्वप्रेरण एवं अश्वप्रेरकता का
सॉरी ट्वेंटी वन फिर से देखिएगा एक बार। कह रहा है स्वप्रेरण एवं स्वप्रेरकत्व क्या है, ठीक है, स्वप्रेरण एवं स्वप्रेरकत्व क्या है समझाएं इसको, ठीक है। तो आंसर देखिए इसका क्या कहता है, किसी कुंडली से प्रवाहित धारा को परिवर्तित करने पर स्वयं उसी कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहाव बल एवं प्रेरित विद्युत धारा उत्पन्न होने की घटना को स्वप्रेरण कहा जाता है। क्या कहा जाता है? स्वप्रेरण कहा जाता है। इस बात को याद रखेंगे। किसको? तो जब किसी कुंडली में जब धारा बहाएगा बहेगा, ठीक है, तो उसको परिवर्तित करने पर जो स्वयं उसी कुंडली में जो प्रेरित विद्युत बहाव होगा, ठीक है, बल एवं प्रेरित विद्युत धारा उत्पन्न होने की घटना को हम लोग स्वप्रेरण कहते हैं, स्वप्रेरण कहते हैं, ठीक है, इसको याद रखेंगे। किसी कुंडली का स्वप्रेरकत्व प्रेरित विद्युत बहाव बल के संख्यात्मक मान के बराबर होता है तो होता द्वारा सूचित किया जाता है, इसका मात्रक हेनरी होता है, ठीक है। चलिए, तो आपसे हेनरी जरूर पूछेगा तो इसको याद रखेंगे। क्वेश्चन ट्वेंटी टू कहता है धारा घनत्व को परिभाषित परिभाषित करें, धारा घनत्व को परिभाषित करें। तो धारा घनत्व क्या होता है मेरे दोस्तों? तो कहता है धारा घनत्व के एकांक अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल से प्रवाहित धारा के परिमाण को धारा घनत्व कहा जाता है। इसे प्रायः जूल से से इंडिकेट किया जाता है। जैसे कि धारा घनत्व बटा धारा घनत्व बराबर होता है आपका धारा बटे क्षेत्रफल, मतलब जूल बटे करंट बाई एम्पियर, ठीक है। इसका मात्रक A metre square, ampere metre square होता है। चलिए क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री, प्रतिचुंबकीय पदार्थ से क्या प्रत्यय है? प्रतिचुंबकीय पदार्थ से क्या समझते हैं, क्या प्रत्यय है? तो प्रतिचुंबकीय पदार्थ वैसे पदार्थ जिनका कुल चुंबकीय आघूर्ण शून्य होता है, वैसा पदार्थ जिसका कि जो टोटल चुंबकीय आघूर्ण होगा ना वो जीरो होगा, वो जीरो होगा, चुम प्रतिचुंबकीय पदार्थ कहलाते हैं। कोई दिक्कत? प्रतिचुंबकीय पदार्थ उसको कहते हैं जिसका कि चुंबकीय आघूर्ण जीरो हो जाए, ठीक है। ये पदार्थ शक्तिशाली चुंबकीय क्षेत्र से कम शक्तिशाली चुंबकीय क्षेत्र की ओर गतिशील होते हैं, और ये इसका जो नेचर होता है वो जो शक्तिशाली चुंबकीय क्षेत्र होता है ना उससे वो जो कम थोड़ा शक्तिशाली होता है उसके तरफ ये बढ़ता है। इनकी चुंबकीय प्रवृत्ति एकांक से कम एवं ऋणात्मक होती है, तो इस बात को याद रखेंगे। एग्जाम्पल के तौर पर बिस्मथ, चांदी, तांबा, जस्ता, सीसा, सोना इत्यादि। चलिए आते हैं क्वेश्चन ट्वेंटी फोर की तरफ। अनुचुंबकीय पदार्थ से क्या समझते हैं? अनुचुंबकीय पदार्थ से क्या समझते हैं? तो कहता है वैसा पदार्थ जिनका कुल चुंबकीय आघूर्ण शून्य नहीं होता है, वैसा पदार्थ जिनका कि कुल चुंबकीय आघूर्ण शून्य नहीं होता है अनुचुंबकीय पदार्थ कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? अनुचुंबकीय पदार्थ कहलाते हैं। ये पदार्थ निम्न चुंबकीय क्षेत्र से उच्च चुंबकीय क्षेत्र की ओर गमन करते हैं। इनकी चुंबकीय प्रवृत्ति एकांक से कम एवं धनात्मक होता है, याद रखेंगे इसको। चलिए इसका एग्जांपल आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं, प्लेटिनम, मैग
मैंगनीज, ऑक्सीजन, ओसिनियम और इत्यादि। चलिए नेक्स्ट जो पच्चीस नंबर क्वेश्चन है हमारा वो क्या कहता है, ध्यान से देखिएगा। अस्थाई चुंबक किस चीज़ का बना होता है, इसके गुणों का उल्लेख करें। अस्थाई चुंबक किस चीज़ से बना होता है, इसके गुणों का आपको उल्लेख करना है। तो चलिए, अस्थाई चुंबक जो हमारा प्रायः इस्पात का बना होता है। अस्थाई चुंबक के निम्न गुण, इसके कुछ निम्न जो गुण है वो देख लीजिए। पहला गुण तो उच्च चुंबक धा, धारणशीलता, दूसरा यंत्रिका परिवर्तन सहन करने की क्षमता, तीसरा उच्च निग्रा निग्राहिता, चौथा होता है अल्प शैथिल्य हानि। कोई दिक्कत? चलिए आते क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स के तरफ, जो कहता है लॉरेंज बल क्या है, लॉरेंज फोर्स को एक्सप्लेन कीजिए। मैंने आपको पिछले क्लास में बताया है कि लॉरेंज फोर्स एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है आपके बिहार बोर्ड दो हज़ार तेईस एग्जाम के लिए। कहता है माना कि एल लंबाई की चालक से क्यू आवेश भी वेग से प्रवाहित होता है, ठीक है। यदि चालक चुंबकीय क्षेत्र बी में स्थित हो तो लॉरेंज के अनुसार क्रियाशील बल F equals to Q V cross B होता है, ठीक है, लॉरेंज के अनुसार। तो अब हम लोग को पता है कि we cross जब भी क्रॉस कराते हैं तो साइन थीटा का उसमें यूज करते हैं, तो F equals to Q V B sine theta, that is theta will be ninety degree. अब हम लोग इसको जब सॉल्व करेंगे सॉल्व करेंगे तो F बराबर क्यू वी बी, ठीक है, Q बराबर I T आ गया, तो F बराबर L T B L T V B, उसके बाद F बराबर double I B, that is V equals to L by T. चलिए next question twenty nine twenty seven की तरफ बढ़ते हैं। कहता है पोलोराइड क्या है, उसका उपयोग लिखें। ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है, V V I question में से एक है। पोलोराइड क्या होता है, इसका उपयोग लिखें। ऐसे व्यवस्था जिसमें चयनात्मक शोषण द्वारा समतल ध्रुवित प्रकाश देता है पोलोराइड कहा जाता है, ठीक है। और इसका उपयोग क्या क्या होता है, तो देखिए रेलगाड़ियाँ तथा हवाई जहाज के खिड़कियों पर तीव्र प्रकाश को नियंत्रित करने में इसको उपयोग किया जाता है। चश्मे के शीशों में भी आपको यही मिलेगा, चश्मा के शीशा में भी आपको जो है आपका इसी का यूज होने वाला है, पोलराइड का यूज होता है चश्मे की शीशा में। उसके बाद मोटर कार के अग्रदीपों पर तथा वायु पट पर भी आपको ऐसे इसी का उपयोग होने वाला है। तो हमारा जो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन था पोलराइड क्या होता है, तो वो हम समझ गए। चलिए लास्ट क्वेश्चन है आज के इस वीडियो का और इस टॉपिक का। पारित कैपेसिटेंस, पारित की धारिता से क्या समझते हैं, कैपेसिटेंस की धारिता से आप क्या समझते हैं, तो उत्तर देख लीजिए। इसका कहता है मान लिया कि संधारिता संग्रह संग्राहक प्लेट पर क्यू आवेश देने से उस उसके प्लेटों के बीच विभवांतर भी हो जाता है, ठीक है। तो that is since Q directly proportional to V equals to C V हो जाएगा, हम लोग को पता है। जहां सी एक स्थिर राशि है, इसे संधारित की धारिता कैपेसिटी ऑफ कैपेसिटेंस कहते हैं। यदि V बराबर एक हो जाए तो Q बराबर सी भी होगा, इसको हम लोग जानते हैं। अतः संधारिता के प्लेटों के बीच इकाई विभवांतर उत्पन्न करने के लिए दिए गए आवेश को संधारित की धारिता कहते हैं। तो ये हमारा जो क्वेश्चन था। आगे यह धारिता निम्न बातों पर निर्भर करता है, क्या क्या निर्भर करता है, तो प्लेटों के सतहों के समानुपाती, प्लेटों के बीच के माध्यम की विद्युतशीलता के समानुपाती और प्लेटों के बीच के दूरी की व्या व्यक्त व्यक्त क्रमानुपाती, इसको याद रखेंगे, इनवर्स इन्वर्सली प्रोपोर्शन पर ऐसे ये डिपेंड करता है। तो यही था हमारा दोस्तों टोटल टोटल अट्ठाईस क्वेश्चंस, ठीक है, कैपेसिटेंस, और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है, बता दे रहा हूँ, तो आप लोग उसको जरूर से जरूर से याद करेंगे। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में।
तो यारो हम लोग का जो क्लास था फिजिक्स Chemistry Biology का पचास लघु उत्तरीय प्रश्न तीनों सब्जेक्ट के हमने ऐसे कवर अप करा दिए आपको। आप लोग ज़रूर से ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कि आप लोग को वीडियो कैसा लगा, और ऐसी तरीके की अगर वीडियो चाहिए तो वो भी कमेंट करके बताइए। अगर ऐसा वीडियो नहीं चाहिए सिंपल तरीके से पार्ट बाय पार्ट तो वो भी कमेंट करके बताइएगा। हम लोग मिलेंगे अब आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय। और आज का जो क्लास नॉर्मल क्लास जो कि तीन बजे होगा उसके लिए आप लोग ज़रूर से ज़रूर वेट करेंगे। काफ़ी लॉन्ग अभी का क्लास था, एक घंटे बीस मिनट हो चुके हैं। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। आपका दिन शुभ हो और पढ़ते रहिए, दो हज़ार तेईस एग्जाम की तैयारी करते रहिए। जय हिंद, जय भारत। और फोर कराना है दो हज़ार तेईस बोर्ड एग्जाम्स में। मिलते हैं अगले वीडियो में तीन बजे।